हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही खुश हैं, है ना? तो जल्दी से आ जाओ, फटाफट क्लास को ज्वाइन कर लो, क्योंकि हम सब अपना नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का नेक्स्ट फोर्थ चैप्टर। और आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग चलूं तो आपका नाइन्थ चैप्टर है, राइट? जिसका नाम क्या है? ऐमीन और उसके व्युत्पन्न। क्लियर? तो मैं पूनम प्रजापत, कक्षा बारहवीं कार्बनिक रसायन विज्ञान में आप सभी बच्चों का दिल से स्वागत करती हूँ। जल्दी से आ जाइए फटाफट और क्लास को ज्वाइन करने के साथ साथ क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए बेटा, ताकि ऑर्गेनिक के जो बेसिक कॉन्सेप्ट लेकर हम चैप्टर समझते हैं वो सभी बच्चों तक पहुंच सके और वो भी पढ़ सके, राइट? सही कहा है किसी ने कि अगर आप किसी का मदद करते हैं या किसी की हेल्प करते हैं तो भगवान आपकी खुद ब खुद हेल्प करता है, राइट? तो जल्दी से फटाफट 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 आ जाइए, क्लास को शेयर कर दीजिए और जितने भी बच्चे अब तक जुड़ चुके हैं वो क्लास को लाइक भी जरूर कर दें, ठीक है? बच्चे सोचेंगे मैम आप हर रोज यही कहते हैं, जरूरी है, क्योंकि जब तक आप लाइक नहीं करेंगे तब तक आपको हमारे वीडियोस जो आपको इतने पसंद आ रहे हैं और आप इतने ज्यादा हमें प्यार दे रहे हैं, वो स्क्रीन में जैसे ही यूट्यूब खोलते हैं तो ऊपर ही ऊपर नजर कैसे आएंगे? आप लाइक करेंगे तभी तो आएंगे, है ना? तो जल्दी से आ जाओ फटाफट फटाफट क्लास को शेयर कर दो, ज्वाइन कर लो बेटा। चले शुरू करते हैं आज की इस अमेजिंग इंटरेस्टिंग क्लास को। आपका जो चैप्टर है ऐमीन, उसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स के साथ। चलिए बच्चों, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं उसके ऊपर चर्चा करते हुए हम लोग आज के सारे टॉपिक्स जो पढ़ने वाले हैं उनको कवर करेंगे आपको समझाने के साथ साथ। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको समझ में आए और आप पूरी कोशिश करना कि आप लास्ट तक मेरे साथ जुड़े रहें, ठीक है जी? फटाफट अपने कमर कस लो और हाथ में मेरे जैसे पेन को भी पकड़ लो टाइटली, कहीं ये गिर ना जाए, गिर गए तो फिर पढ़ेंगे कैसे, है ना? तो जल्दी से जल्दी से जल्दी चले बच्चों, आ जाओ आ जाओ आ जाओ मेरे राजकुमारों, मेरे राजकुमारियों, जल्दी से आ जाइए। चलो जी, चैप्टर का नाम ऐमीन आपको नजर आ रहा है। हम पढ़ेंगे इसका सामान्य परिचय और साथ साथ हम पढ़ेंगे विरचन की विधि यानी ऐमीन का निर्माण कैसे होता है, राइट? आइए जी, सबसे पहले हम लोग इसका परिचय पढ़ लेते हैं। परिचय क्या है, यानी हम इसको कैसे समझ सकते हैं या हम इसे कैसे पहचान सकते हैं। क्लियर? तो परिचय के बारे में बात करें तो ये कहते हैं कि एमिन अमोनिया अणु के एक या अधिक हाइड्रोजन परमाणु के एल्काइल एरिल समूह द्वारा प्रतिस्थापित होते हैं। क्या कहना चाहता है एमिन? जनरली आप बात करें तो एमिन NH2 group को कहा जाता है। ओके डन। अणु के एमिन अमोनिया अणु के एमिन किससे बना होता है बेटा? अमोनिया NH3 से, ठीक है। इसके जो H है, आपने इसके H ऐसे लगा के रखे हुए हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है। इसके इस H को जब किसी R यानी एल्किल ग्रुप द्वारा या फिर एरिल ग्रुप द्वारा हटा दिया जाता है या यूं कह दूं प्रतिस्थापित कर दिया जाता है, तो क्या होता है? तो किसका निर्माण हो जाता है राजा? निर्माण हो जाता है एमिन का। ओके, समझ में आ गई बात? तो जल्दी से क्लास को लाइक जरूर कर देना। द्वारा प्रतिस्थापित करके कार्बनिक यौगिक का एक महत्वपूर्ण वर्ग बन जाता है। विस्थापित अमोनिया के एक या दो या सभी तीन हाइड्रोजन परमाणु के आधार पर एमिन को प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक कहा जाता है। केवल एमिन ही ऐसा समूह है जो खुद में से हाइड्रोजन त्याग कर एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री बनाता है। इसके अलावा यदि आप कार्बन की बात करते हैं तो कार्बन में क्या होता है बेटे? कार्बन में क्या होता है? कार्बन से कोई फंक्शनल ग्रुप यदि जुड़ा हुआ है तो वो कार्बन अन्य एक कार्बन से जुड़ा है तो उसे अपन एक डिग्री, अन्य दो से जुड़ा है तो दो डिग्री, अन्य तीन से जुड़ा है तो उसे हम क्या कहते हैं बेटा? तीन डिग्री कहते हैं। लेकिन एमिन के केस में ऐसा नहीं है। एमिन के केस में NH3 में से अगर एक H गया तो ये प्राथमिक, दूसरा H गया तो ये द्वितीयक और तीसरा H भी गया तो ये तृतीयक एमिन हो जाता है। बात समझ में आई हाँ या ना? जल्दी से बता दो क्या होता है। एक डिग्री, दो डिग्री कार्बन की बात करूं तो कार्बन अन्य कितने कार्बन से जुड़ा हुआ है उसे हम एक डिग्री, दो डिग्री कहते हैं। जबकि एमिन में अगर एक हाइड्रोजन गया तो एक डिग्री, दो गए तो दो डिग्री और तीन गए तो तीन डिग्री एमिन हो जाता है। केवल एमिन में ही ऐसा संभव है, बाकियों में नहीं। It is clear now? Done, very good जी। चलते हैं आगे।
प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक से आप रूबरू हो चुके हैं, एमिन से भी आप रूबरू हो चुके हैं। आपसे कोई भी कभी भी पूछे कि एमिन कैसे बनता है तो हमेशा कहना जब अमोनिया जो गैस होती है उसका यदि हम लोग एल्किल और एरिल हैलाइड के साथ रिएक्शन कराएं तो वहां पर क्या हो जाता है, अमोनिया के हाइड्रोजन एल्किल ग्रुप या फिर एरिल ग्रुप द्वारा प्रतिस्थापित हो जाते हैं और एमिन का निर्माण हो जाता है। क्लियर जी, बात समझ में आ गई? तो फटाफट फटाफट लिख दीजिए yes ma'am. Okay, thank you बच्चा, थैंक यू। चलते हैं आगे। अब आती है अमोनिया की स्ट्रक्चर पर बात, राइट। आप लोगों ने स्ट्रक्चर के बारे में इलेवेंथ में भी पढ़ा है। जब भी किसी भी अणु की यदि आपको संरचना ज्ञात करनी हो, किसकी बेटा, अणु की यदि आपको संरचना ज्ञात करनी हो तो वो संरचना क्या कहलाती है, वो संरचना किससे ज्ञात होती है, संकरण से ज्ञात होती है, राइट। और संकरण आप यदि ज्ञात करना चाहते हैं तो हमेशा आपको एक शॉर्ट ट्रिक पता है कि केंद्रीय परमाणु के बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन, केंद्रीय परमाणुओं के बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन प्लस एकल बंध के एकल बंध द्वारा जुड़े परमाणु द्वारा जुड़े परमाणु, क्लियर, प्लस क्या, प्लस माइनस आवेश। ये ऐसी ट्रिक है राजा बट्टे में दो कि आप किसी भी मॉलिक्यूल को देखकर उसका संकरण निकाल सकते हैं और उसकी संरचना भी ज्ञात कर सकते हैं। ये तो आपने इलेवेंथ में पक्का पक्का पढ़ा है, जिसने नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं, Doubtnut है साथ तो डरने की क्या बात। चले तो आ जाओ भाई, अगर NH3 का आपको संकरण निकालना है बेटे तो केंद्रीय परमाणु क्या है राजा, नाइट्रोजन। केंद्रीय परमाणु क्या है, नाइट्रोजन। केंद्र में हमेशा एक ही मॉलिक्यूल होता है ना, जो परमाणु एक ही हो वो हमेशा केंद्रीय होता है। ये भी मैं शॉर्टकट बता ही रही हूँ, ठीक सा, ओके। तो नाइट्रोजन के बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा, नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक होता है क्या, सात। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है one S two, two S two, two P five. हाँ या ना, नहीं, two P three, sorry two P Two P three. Clear? बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन है बेटा? पांच। आप ये तो नहीं सोच रहे हो मैम दोनों को कैसे लिया? बेटा ये भी टू, ये भी टू, तो एक, एक ही तो कक्षक हुआ, ये अलग अलग तो नहीं है। वनस है तो अलग है, ठीक बात है, बिल्कुल जी बिल्कुल। तो टू पी और टू पी एक ही है, समान है, तो यहां लिखेंगे अपन कितना राजा? पांच। ओके, तो बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन बेटा? पांच। एकल बंध से कितने बंधे हुए हैं? नाइट्रोजन में हाइड्रोजन हमेशा कैसा बंध बनाता है? एकल बंध बनाता है। तो कितने हो गए बेटा? पांच प्लस तीन। इस पर कोई आवेश है क्या? कुछ नहीं। तो क्या लिख दिया? बट्टे में दो। क्या है बेटा? पांच और तीन आठ बट्टा दो, कितना आया बेटा? चार। कितने कक्षक हैं? चार कक्षक हैं। जहां चार कक्षक होते हैं वहां पर एक एस और तीन पी भाग लेते हैं और संकरण क्या आ गया राजा? S P three. बात समझ में आ गई? हाँ या ना? जल्दी से बता दो भाई। एक बाह्यतम कक्ष के केंद्रीय परमाणु के बाह्यतम कक्ष के इलेक्ट्रॉन, एकल बंध द्वारा जुड़े हुए परमाणु, प्लस माइनस आवेश बट्टे दो। अगर प्लस है आवेश तो माइनस लगाना, माइनस है आवेश तो प्लस लगाना। ओके, थोड़ा सा उल्टा चलता है आवेश में, प्लस माइनस का निशान उल्टा चलता है। यदि मॉलिक्यूल पर प्लस चार्ज है तो आप फॉर्मूले में क्या लगाएंगे? माइनस। अगर मॉलिक्यूल पर माइनस चार्ज है तो आप फॉर्मूले में क्या लगाएंगे? प्लस। ओके, क्लियर, डन, चलें आगे। ओके जी, ओके, क्लियर हो गई सबको बात, तो फटाफट आ जाइए। तो आपके पास संकरण कौन सा है एन एच थ्री में? S P three. It is clear. और ज्यामिति में चतुष्फलकीय, एस पी थ्री की ज्यामिति क्या होती है बेटा? चतुष्फलकीय। इसी प्रकार सभी एमाइन में एन परमाणु एस पी थ्री संकरित अवस्था में है, चतुष्फलकीय ज्यामिति है, लेकिन उनका आकार पिरामिडी नुमा होता है। क्यों? क्योंकि चतुष्फलकीय ऐसा होता है बेटा, एक दो तीन और चार, ठीक है, और केंद्र में नाइट्रोजन है। लेकिन आपके पास हाइड्रोजन तो तीन है, लेकिन एक बंद पर क्या है बेटा? लोन पेयर है, राइट। तो इसकी स्थिति कैसी होगी? पिरामिड लाइक। कैसी हो गई? पिरामिड जैसी आकृति हो जाती है। यहाँ पर क्या है बेटा? लोन पेयर है। ये क्या है? नाइट्रोजन है। ओके, समझ में आ गई? तो फटाफट बता दीजिए। यस मैम, सभी बच्चों को क्लियर हो गया तो राजा बता दो जल्दी जल्दी, आपको ये बात समझ में आई है या नहीं? क्लियर है? ओके ओके, चलिए जी फाइनली चलते हैं आगे। अब आता है क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण। वर्गीकरण क्या किया भाई आपने? आपको प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक तो मालूम था, सबको मालूम था कि नहीं? बताओ जल्दी जल्दी जल्दी, यस और नो फटाफट बता दो, मालूम था ना? तो प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक यदि आप बात करते हैं तो प्राइमरी में क्या होगा? आर एन एच टू, फिर एन एच और फिर केवल एक ही है, C H three, C H two, C H two, N H two. Classification एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री, ये तीन डिग्री। सबको समझ में आया? हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी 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 बताएंगे। सभी को ये बात समझ में आई? प्राथमिक का मतलब क्या होता है? एन एच टू ग्रुप है, एन एच थ्री में से एक हाइड्रोजन चला गया, दो हाइड्रोजन चले गए, तीनों हाइड्रोजन चले गए, केवल अकेला नाइट्रोजन है। क्लियर बेटा? ओके ओके ओके, चलते हैं आगे फटाफट। अब देखो आगे, एरिल AMINES. एरिल एमाइन क्या होता है? एरिल एमाइन का मतलब होता है जब आप एन एच थ्री लेते हैं और उसकी रिएक्शन क्या कराते हैं, कोई एरिल यानी चक्रीय कंपाउंड से कराते हैं, तो यहाँ पर एरिल ग्रुप के साथ क्या जुड़ जाता है, एन एच टू और हाफ, और अपने पास क्या हो जाता है, एच टू रिमूव हो जाता है, क्योंकि इसका एक एच और इसका एक एच। क्लियर? तो किसका निर्माण हो गया? एरिल एमिन का। दिखाई दे रहा है? हाँ या ना? हाँ या ना, जल्दी बताओ। टू एमिनो टोलुइन या ऑर्थो टोलू टोलुडाइन। क्लियर? बात समझ में आई? हाँ या ना? देखो लिखा हुआ क्या है, एरिल एमाइन में एन एच टू समूह सीधे बेंजीन रिंग से ही जुड़े होते हैं, एनिलीन भी उसे कहते हैं या बेंजामाइन भी उसे कहते हैं, व्युत्पन्न के रूप में नामांकित किया गया है। चले आ जाओ जी, आ जाओ। अब देखते हैं हेटेरोसाइकिल एमिन। हेटेरो मतलब क्या बेटा? हेटेरोसाइक्लिक एमिन का मतलब होता है नाइट्रोजन जो है वो साइक्लिक कंपाउंड, एक तो होमो होता है होमोसाइक्लिक, एक होता है हेटेरोसाइक्लिक। होमो का मतलब होता है बेंजीन रिंग है उसमें, या फिर आपके पास कोई भी साइक्लिक कंपाउंड है तो उन सब में कार्बन ही कार्बन से जुड़ा हुआ है, दूसरा कार्बन के अलावा कोई दूसरा एटम नहीं, मतलब वो होमोसाइक्लिक कंपाउंड है। और हेटेरोसाइक्लिक का मतलब होता है कि वहां पर हाइड्रो कार्बन की जगह ऑक्सीजन, नाइट्रोजन कुछ भी आ सकता है, ठीक है। लेकिन हेटेरोसाइक्लिक एमिन का मतलब होता है साइक्लिक कंपाउंड है जिसमें केवल और केवल नाइट्रोजन ही इंसर्टेड है। ओके, चले, यस, क्लियर हो गया बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट थम्स अप भेज दो, जल्दी जल्दी जल्दी, सभी बच्चे फटाफट फटाफट जल्दी से भेजेंगे thumbs up. Okay okay okay, now clear है, चलते हैं आगे।
नाम पद्धति, सामान्य प्रणाली में एक एलिफेटिक एमाइन का नाम एमाइन के पहले एल्काइल समूह जोड़ कर रखा जाता है, यानी एक शब्द के रूप में एल्काइल माइन कहा जाता है। तो यहाँ देखो जी, एमीन्स को क्लासिफाइड किया गया है एलिफेटिक एमीन और एरोमेटिक एमीन। यहाँ तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है। एलिफेटिक एमीन का मतलब होता है R N H two, aromatic का होता है A R N H two. Yes और नो, जल्दी बताओ, यस और नो। क्लियर? Okay done. तो देखो राजा, प्राइमरी, सिंपल और सेकेंडरी में क्या है? सिंपल और मिक्स्ड। क्यों कहा गया है पता है? सेकेंडरी में, सेकेंडरी में यूं होता है आर एन एच आर। अब यदि दोनों सेम है तब तो है साधारण, और यदि दोनों भिन्न भिन्न है तो वो क्या है बेटा? मिक्स्ड। ओके देखो सी एच थ्री, इधर भी सी एच थ्री सिंपल, लेकिन मिक्स्ड में क्या है? सी एच थ्री और यहाँ क्या है? सी टू एच फाइव। ये कितने बच्चों का क्लियर है भाई? ये कितने बच्चों को समझ में आया? जल्दी जल्दी बताओ, फटाफट फटाफट। ओके, वही सही तृतीयक में भी हो सकता है, तीनों समान हो तो है सिंपल, और तीनों भिन्न भिन्न हो तो क्या होता है? मिक्सचर होता है। क्लियर बात? बात समझ में आ गई तो जल्दी से बता दो। आगे चलते हैं। अब देखो जी, देखो ये तो आपको क्लासिफिकेशन समझ में आ गया नाम पद्धति का, सभी बच्चों को नामकरण तो अपने को आता ही है। Ethyl amine, ethyl plus amine ethanamine, benzyl benzamine and phenyl benzamine. Unphenyl क्यों लिखा बेटा? क्योंकि नाइट्रोजन से डायरेक्ट जुड़ा हुआ है। कौन? फेनिल ग्रुप। ठीक है, तो एक श्रृंखला में एक प्रतिस्थापी रह जाता है, एक श्रृंखला तो नाइट्रोजन के बाद वाले कार्बन की शुरू हो गई। कैसे मैं दिखाती हूँ, जैसे अपने पास C H three C H two N H C H three, right. तो लंबी श्रृंखला कौन सी हुई? एक और दो, तो ये क्या हो गया? एन मेथिल एथेनामीन। देखो ये रहा N methyl ethyl amine, ethanamine. Clear? Yes और नो? जल्दी जल्दी बता दो, फटाफट फटाफट फटाफट। नामकरण सबको समझ में आ गया है, बिल्कुल। थम्स अप भेजो, आ जाओ जी। अब आपके पास ऐसे नाम दिए गए हैं, देखो बेटा कि इस आपको इसका नामकरण करना है तो कैसे करोगे? सबसे पहले क्या है? रूट, यानी कि सबसे लंबी कार्बन श्रृंखला। सबसे लंबी कार्बन श्रृंखला क्या है? प्रॉप। उसके बाद में सिंगल बॉन्डेड है तो एन, और उसके बाद में आपके पास में दूसरा क्या लगा हुआ है? NH2। तो इसका अनुलग्न क्या लगेगा? एमीन, राइट? हाँ या ना? तो क्या बन गया बेटा नाम? प्रोपेन टू एमीन।
हाँ या ना? ऐसे ही दूसरा देख सकते हैं आप लोग, लंबी कार्बन श्रृंखला है, उसमें द्विया बंध भी है, तो प्रॉप, फिर दो नंबर पर डबल बॉन्ड तो इन, और एक नंबर पर एन एच टू, तो prop two ene one amine. Clear है सभी को? यस और नो? जल्दी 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 बताएंगे, फटाफट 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 सभी बच्चे कि हमको ये बात क्लियर हो चुकी है, जल्दी से बता देंगे। चले, क्लियर है? ओके जी, ओके। आइए जी बच्चा party, methyl isopropyl amine, methyl isopropyl, एक कार्बन पर दो सी एच थ्री होते हैं, उसे क्या कहते हैं बेटा? आइसो ग्रुप कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? क्या कहते हैं? आइसो ग्रुप कहते हैं। क्लियर? हाँ या ना? जल्दी बता दो, जल्दी बता दो। आइसो ग्रुप, ठीक है। चले तो N methyl prop two amine, propane two amine. सबको क्लियर? ऐसे नामकरण सारे हो जाएंगे, सभी बच्चे कर लेंगे। हाँ या ना? करोगे कि नहीं करोगे? नामकरण आता है कि नहीं आता है? जल्दी बताओ, नामकरण आता है कि नहीं आता है? फटाफट जल्दी से थम्स अप भेजो, जल्दी जल्दी जल्दी, ताकि बात क्लियर हो जाए। थम्स अप भेज दो जल्दी से, फटाफट फटाफट फटाफट। चलूं आगे? ओके डन, ये नामकरण हो गया खत्म। अब आता है आईयूपीएसी प्रणाली में एमीन को एल्कामाइन नाम दिया जाता है। ई को अमीन शब्द से प्रतिस्थापित करने से प्राप्त होता है। Methyl amine, but two amine, prop one three di amine. ये जनरल से फॉर्मूले हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है। रख लोगे? जल्दी बताओ, हाँ या ना? ओके डन। अब आती है अपनी अगला प्रोसेस। हमने क्या क्या पढ़ लिया? हमने एमीन क्या होता है और किससे बनता है पढ़ लिया। उसके बाद उसकी संरचना कैसी होती है, उसमें संकरण कैसा होता है, क्लियर हो गया। अब उसके बाद हमने पढ़ा नामकरण, कैसे कैसे हम उसको नामांकित भी कर सकते हैं या नामकरण उसका आईयूपीएसी में रूढ़ पद्धति में कैसे कर सकते हैं, क्लियर है। नाउ अब हम आते हैं विरचन की विधियां, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, और इसके अंदर जो विधियां हैं वो सब की सब मैं कहूं एक से एक इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में। ऐसी मैं चार रिएक्शन यहाँ पर बताऊंगी जो आपके एग्जाम के पेपर में छप चुकी है। आज ही नोट कर लेना, बोर्ड के पेपर में छपी हुई है, बस ध्यान रख लेना। ओके, तो आइए जी, विरचन की जो विधियां हैं उसमें छह भाग बताए गए हैं। कितने भाग राजा? छह भाग। जल्दी से बताओ, चार्ट बनाकर पढ़ाना इजी है या नहीं? जल्दी बताओ। वन, Two, three, four, five, six. Clear? सबसे पहले पहली अभिक्रिया कौन सी है बेटा? सबसे पहली अभिक्रिया है नाइट्रो यौगिकों के अपचयन द्वारा। नाइट्रो यौगिकों के अपचयन द्वारा। क्लियर? सेकंड, नाइट्रो यौगिकों के अपचयन के बाद में सेकंड क्या आता है बेटा? दूसरी आती है एल्किल हैलाइडों का अमोनी अपघटन। एल्किल हैलाइडों का अमोनी अपघटन। क्लियर? बात समझ में आई? अगला कौन सा है? नाइट्राइलों का अपचयन। क्या बेटा? नाइट्राइलों का अपचयन। क्लियर? उसके बाद अगला क्या है राजा? अगला है आपके पास, क्या नाम है उसका? एमाइडों का अपचयन। एमाइडों का क्या बेटा? अपचयन। क्लियर? और उसके बाद अगला आता है ग्रेबिल थैलेमाइड, थैलेमाइड संश्लेषण। क्या है राजा? अगला क्या है? ग्रेबिल, ग्रेबिल, ग्रेबिल थैलेमाइड संश्लेषण। क्लियर? हाँ या ना, जल्दी बताओ। संश्लेषण। उसके बाद क्या है बेटा? अगली अभिक्रिया है last but not the least, क्या सबसे इंपॉर्टेंट, हाफ मान, हाफ मान ब्रोमेमाइड अभिक्रिया।
क्लियर बेटा? छह की छह अभिक्रियाएं सबको समझ में आ गई तो फटाफट फटाफट जल्दी से जल्दी से बता दीजिए कैसा लग रहा है, आपको बात समझ में आ रही है या नहीं, जल्दी बताओ। छह की छह अभिक्रियाएं फटाफट बता दीजिए। ओके जी, ओके, वेरी गुड। सभी बच्चे अच्छे से ये नोट कर लेंगे। अब चलते हैं, पहली अपनी अभिक्रिया कौन सी है जो पिंक कलर से अपन ने लिखी है, वो क्या है राजा? वो है अपनी कौन सी अभिक्रिया बेटा? एक नंबर अभिक्रिया है नाइट्रो यौगिकों का अपचयन। दूसरी अभिक्रिया है आपकी क्या बेटा? एल्किल हैलाइडों का अमोनिया अपघटन। तीसरी है नाइट्राइलों का अपचयन। चौथी है आपकी क्या बेटा? एमाइडों का अपचयन। पांचवी है आपकी क्या बेटा? ग्रेबिल थैलेमाइड अभिक्रिया। और छठी है बेटा हाफमान ब्रोमेमाइड अभिक्रिया। चले आ जाइए, फर्स्ट सबसे पहली नाइट्रो यौगिकों का अपचयन। आ जाइए जल्दी से, सबसे पहले अपन लिखेंगे क्या बेटा? नाइट्रो नाइट्रो यौगिकों का का क्या बेटा? नाइट्रो यौगिकों का क्या बेटा? सबसे पहले लिखेंगे नाइट्रो यौगिकों का अपचयन। सबसे पहली अभिक्रिया है नाइट्रो यौगिकों का अपचयन। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। अब नाइट्रो कंपाउंड्स कौन से होते हैं बेटा? ये रहा आपका नाइट्रो कंपाउंड NO2। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं C H three C H two N double bond O उपसह संयोजक बंध O। क्लियर? अगर आप इसको ऐसे लिखते हैं तो अब आपको इसका अपचयन कराना है। तो अपचयन हमेशा किसकी उपस्थिति में बताया जाता है? अपचायक। और अपचायक कौन सी होती है? धातुएं। क्यों? क्योंकि उनकी जो आकृतियां होती है, उनकी जो संरचनाएं होती है, वो एक जालक के समान होती है, जिनमें अधातुएं जो है वो क्या होती है? विन्यासित होती है। तो लिख दिया H2। अब अब क्या होगा? अब यहां से क्या होगा? माइनस एच टू रिमूव होगा और यहाँ पर क्या बन जाएगा आपके पास प्रोडक्ट बेटा? प्रोडक्ट बन जाता है आपके पास क्या? एनिलीन, NH2। वहीं पर आप इसमें भी देखना जाए तो अपने पास निकल की उपस्थिति में क्या हो जाता है? हाइड्रोजन रिएक्शन करता है और यहां से ये गायब, यहां पर आप क्या करेंगे? टू एच टू, राइट।
ठीक है, तो यहाँ पर अपने को कितनी हाइड्रोजन लेनी पड़ेगी बेटा? फोर। तो हाइड्रोजन के बाद में क्या हो गया? दो ऑक्सीजन, तो टू एच टू ओ तो निकल गया और दो हाइड्रोजन वहां पर काम आएंगे, तो वहां पर क्या होगा? सिक्स हाइड्रोजन कर लेना पड़ेगा। ओके जी, यस और नो, कितनी हाइड्रोजन? सिक्स। या फिर यहाँ पर क्या लिख सकते हैं? यहाँ पर आप थ्री एच टू भी लिख सकते हैं। ओके ओके ओके, क्लियर हुआ? तो यहाँ आ गया C H three C H two N H two. कितना डिग्री एमीन है? एक डिग्री। सबको बात क्लियर? तो फटाफट लिख दो यस मैम। सभी बच्चों को क्लियर होनी ही चाहिए, कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए। चले, वेरी गुड वेरी गुड। बस इतना याद रखना, निकल या लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की उपस्थिति में अपचयन। चले आ जाओ सेकंड। अब सेकंड कौन सी है भाई? सेकंड अभिक्रिया कौन सी है? एल्किल हैलाइडों का अमोनी अपघटन। एल्किल हैलाइडों का अमोनी अपघटन। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट बताइए यस मैम। एल्किल हैलाइडों का क्या बेटा? अमोनी अपघटन। एल्किल हैलाइडों का अमोनी अपघटन यदि आपको करना है तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए अमोनी अपघटन होता क्या है, राइट। तो सबसे पहले सभी बच्चे बोर्ड की तरफ ध्यान देंगे। अमोनी अपघटन का मतलब क्या होता है? अमोनी अपघटन का मतलब होता है जब कोई भी अपने पास एल्किल हैलाइड अमोनिया के साथ रिएक्शन करता है, जब भी कोई एल्किल हैलाइड अमोनिया के साथ रिएक्शन करता है तो उसके एल्किल और हैलाइड के बीच का बंध किसके द्वारा तोड़ दिया जाता है? अमोनिया के द्वारा तोड़ दिया जाता है। इसी क्रिया को हम क्या कहते हैं बच्चों? अमोनी अपघटन कहते हैं। क्लियर, बात समझ में आई? अमोनी अपघटन किसे कहते हैं? जब एल्किल हैलाइडों का जो बंध होता है एल्किल और हैलाइड के मध्य, उसका बंध यदि अमोनिया द्वारा टूटा तोड़ा जाता है तो उसे हम क्या कह देते हैं? एल्किल अमोनी अपघटन कह देते हैं। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट लाइक कर दो और लिख दो यस मैम। ओके, अब ये आप क्या कहना चाहती हैं? अमोनी अपघटन वह प्रक्रिया है जिसके जिससे आप क्या प्राप्त करते हैं, जिससे आप प्राप्त करते हैं चतुष्क अमोनियम लवण। यानी आप एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री और चार डिग्री एमिन का क्या करते हैं, मिक्सचर प्राप्त करते हैं। यानी आपके पास अलग-अलग नहीं होंगे, ये चारों एक साथ प्राप्त होंगे, इनका मिक्सचर प्राप्त होगा, इनको अलग-अलग प्राप्त नहीं कर सकते हैं। ये इसमें एक असुविधा है, इस विधि में ये क्या है, एक असुविधा है। किसमें, अमोनी अपघटन में। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत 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 बार पूछी गई है, हर साल पूछी जाती है। क्लियर? तो आ जाओ जी, चलते हैं आगे। ये बात सबको क्लियर हो गई, ये बात सबको समझ में आ गई, तो फटाफट थम्स अप भेज दो। अमोनिया अपघटन क्या होता है और इससे हम क्या प्राप्त करते हैं। क्लियर? अब चतुष्क अमोनियम लवण क्या होता है वो मैं आपके सामने अभी बनाऊंगी ताकि आप सभी बच्चों को क्लियरली समझ में आ जाए। तब तक सभी बच्चे फटाफट क्लास को शेयर कर दो। आ जाओ जी, आ जाओ। तो सबसे पहले कहा गया, दो कंडीशन बताई गई, क्या कि अगर आप एल्किल हैलाइड की क्रिया अमोनिया के साथ कराते हैं तो आपको प्राप्त होता है आर एन एक्स पॉजिटिव और नेगेटिव। ओके, यानी नाइट्रोजन जो है ये किस फॉर्म में है, चतुष्क अमोनियम लवण। ठीक है, वहीं पर यदि आप आर एक्स की क्रिया NH3 से तो करा रहे हैं और NH3 आप यदि अधिक्य में भी ले रहे हैं तो भी आपको केवल कितना डिग्री, एक डिग्री एमीन ही प्राप्त होगा, दो और तीन डिग्री नहीं। क्लियर? यहां तक सभी को बात क्लियर हो गई तो जल्दी से बता दो यस मैम। क्लियर है? कैसे? यही क्यों, एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री क्यों नहीं? तो रिएक्शन करते हैं, जल्दी आ जाओ। तो सबसे पहले, सबसे पहले अपन क्या करेंगे, सी एच थ्री, ठीक है, सी एच थ्री के साथ में या सी टू एच फाइव के साथ में आप ऐसे लिख सकते हैं C two H five C L react with N H three. तो आप पाएंगे क्या बेटा, आर एक्स के साथ में रिएक्शन अमोनिया की हुई तो क्या पाएंगे बेटा, आप पाएंगे क्या, आर या फिर यूं लिख दो C two H five N H two plus H C L. ये बात सबको समझ में आई? मॉलिक्यूल को ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता हुआ नजर।
ठीक है, ये आपका एक डिग्री। अब वापस C two H five N H two react with किसके साथ बेटा? C two H five. वापस मॉलिक्यूल को ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए। एच सी एल रिमूव, क्या बन गया बेटा? C two H five N C two H five, क्या हो गया बेटा? एच। क्लियर? कितना डिग्री? दो डिग्री। दूसरा हाइड्रोजन भी गया तो कितना डिग्री? दो डिग्री। यहां तक सबको क्लियर? हाँ या ना? थर्ड देखो, थर्ड में क्या है राजा? थर्ड में कुछ नहीं। एन अपने पास क्या है? C two H five N C two H five, यहां पर क्या था? एच, वापस C L C two H five. Clear है राजा? क्या बनेगा जी? C two H five N C two H five C two H five. यहां तक कोई दिक्कत नहीं। एच सी एल के साथ रिएक्शन। नाउ यदि आप वापस इसकी रिएक्शन किसके साथ करा दें? C two H five C L. अब इसके पास एच नहीं है, नहीं है तो अब कुछ भी नहीं रिमूव होगा एच सी एल, और प्रोडक्ट क्या बनेगा भाई? ये कितने डिग्री है? तीन डिग्री। कितना डिग्री है भाई? तीन डिग्री। अब आ जाओ N C two H five C two H five C two H five, right, और यहां पर सी टू एच फाइव, चार बंद बनते ही क्या चार्ज आ गया? प्लस, और साथ में क्या लगेगा? सी एल माइनस। चार बंद बना रहा है तो नाम क्या आएगा? चतुष्क अमोनियम। अमोनिया की जगह अमोनियम क्यों लिख रही हूं? क्योंकि नाइट्रोजन में क्या चार्ज है? प्लस, प्लस आ गई नियम, अमोनियम लवण। ओके डन, सभी को बात समझ में आ गई तो फटाफट जल्दी से क्लास को लाइक कर दो और लिख दो यस मैम। क्लियर है? वेरी गुड। सबको इतना आराम से यदि हम आपको पढ़ा रहे हैं, इसके पीछे इतना ही रीजन है कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आपको अच्छे से समझ आनी ही चाहिए। क्लियर? आ जाओ जी, आ जाओ, जल्दी से आ जाओ। चलते हैं आगे। अब आती है आपकी अगली अभिक्रिया कौन सी भाई? अगली अभिक्रिया कौन सी है आपकी? अपन ने किससे लिखा था भाई? अगली अभिक्रिया है आपकी कौन सी राजा? अगली अभिक्रिया है थर्ड नंबर की, और नाम है क्या? नाइट्राइलों का अपचयन।
नाइट्राइलो, नाइट्राइलो, नाइट्राइल, नाइट्राइलों का अपचयन। इसे क्या कहते हैं बेटा? इसे क्या कहते हैं? नाइट्राइल मतलब सीएन, ठीक है, सीएन को नाइट्राइल कहते हैं, ठीक। अब इसका जब भी अपचयन करते हैं तो हमेशा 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 ध्यान रखो कि अपचयन हमेशा लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की उपस्थिति में होता है। साथ ही इसे क्या कहा जाता है? इसमें कहा जाता है कि हमेशा एक अधिक अधिक कार्बन वाली एमिन प्राप्त होती है। क्या प्राप्त होती है? एक अधिक कार्बन वाली एमिन, इसलिए इसे क्या कहते हैं? एमिनो का आरोहण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एमिनो का आरोहण कहा जाता है। किसका? एमिनो का आरोहण कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें कार्बन एक बढ़ जाता है। क्लियर है? बात समझ में आ गई तो फटाफट जल्दी से बता दीजिए कि आपको बात समझ में आ गई है या नहीं। जल्दी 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 सभी बच्चे बताएंगे जल्दी से, यस और नो, फटाफटाफट। चलूं, आ जाओ जी। तो इसकी रिएक्शन क्या होती है? इसकी कॉमन रिएक्शन होती है राजा क्या? R C triple bond N lithium aluminium hydride की उपस्थिति में ये बंध टूटता है। अभी तो एक ही कार्बन था ना, अब देखना जरा क्या हो जाता है। कितने हाइड्रोजन चाहिए? चार हाइड्रोजन चाहिए, और क्या बन जाता है? आर सी एच टू, क्या बेटा? एन एच टू। ओके, हाँ या ना? यहां से तीन बंध टूटे तो ये यूं हो गया ना, एक एक, दो बंद इसके खाली, दो इसके खाली, चार हाइड्रोजन जुड़ गए। क्लियर? यहां देखो C H three C triple bond N reaction with lithium aluminium hydride, four hydrogen के साथ अपचयन हुआ और क्या बन गया? C H three C H two N H two. एक अधिक कार्बन वाली एमीन नहीं बन गई क्या?
हाँ या ना? तो इसे अपन क्या कहते हैं? एमिनो का आरोहण कहते हैं। कब? जब किसी भी नाइट्राइल या साइनाइड कंपाउंड के साथ। तो एक बात आज गांठ बांधो, स्टार लगाओ, जब एक डिग्री एमिन से आपको दो डिग्री एमिन चाहिए, हाँ या ना, या फिर एक डिग्री एमिन से आपको एक डिग्री एमिन नहीं, जब मेथिल एमिन से आपको क्या चाहिए बेटा, मेथिल एमिन से आपको क्या बनाना है, एथिल एमिन बनाना है, तो हमेशा आप किसका यूज करेंगे, नाइट्राइल का यूज करेंगे, तो आपका एक कार्बन यहाँ पर बढ़ जाएगा। यस और नो, ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी बच्चे नोट डाउन करेंगे। ओके जी, ओके, क्लियर हो गई बात, तो फटाफट थम्स अप भेजो। आ जाओ आ जाओ, चलते हैं आगे। अगली अभिक्रिया है चार नंबर, जिसका नाम है क्या भाई, एमाइडों का अपचयन। एमाइड क्या होता है राजा? एमाइड का अपचयन क्या होता है भाई, जल्दी जल्दी बताओ। एमाइडों का क्या बेटा, अपचयन, राइट। एमाइडों का अपचयन जरा देखेंगे सभी बच्चे। एमाइडों का अपचयन होता है क्या? एमाइडों के अपचयन के लिए अपन देखते हैं R C double bond O N H two, ये एमाइड तो है, इसका अपचयन आप किसकी उपस्थिति में करेंगे? इसका भी अपचयन आप किसकी उपस्थिति में, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की उपस्थिति में। और क्या बन जाता है, R C H two N H two. Yes और नो, जल्दी जल्दी बता दो, फटाफट बता दो जल्दी से। सी एच थ्री सभी बच्चे खुद बनाएंगे, C H three C double bond O N H two is equal to lithium aluminium hydride. Clear? तो C H three C H two N H two प्राथमिक एमीन बन गया, हाँ या ना? जल्दी बताओ जल्दी बताओ, बात समझ में आई है या नहीं? ओके, सबका क्लियर है टॉपिक, थैंक यू. सबको समझ में आ गया तो थम्स अप तो बहुत सारे भेज रहे हैं आप लोग, thank you thank you thank you so much बेटा। ऐसे ही मन लगा के पढ़ोगे सब समझ में आएगा। अगली अभिक्रिया है मोस्ट ऑफ इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, क्या नाम है, जो एग्जाम में नेम रिएक्शन से भी आती है, इसे एक चक्रीय यौगिक भी कहा जाता है। सभी बच्चे ध्यान से पढ़ना, क्या नाम है इसका, ग्रेबिल थैलेमाइड अभिक्रिया। ग्रेबिल थैलेमाइड अभिक्रिया। ओके डन। ग्रेबल थैलेमाइड अभिक्रिया क्या होती है, सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे। इसे चक्रीय अभिक्रिया भी कहते हैं। क्लियर, सबको समझ में आई? ओके, तो सब रिएक्शन को ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले हम क्या लेंगे? सबसे पहले हम लेंगे थैलिक अम्ल। सब जानते हो थैलिक अम्ल। थैलिक अम्ल क्या होता है बेटा? C double O H O H, C double O H O H, right. ये बनाएंगे थैलिक एनहाइड्राइड। ये क्या नाम है इसका? क्या नाम है इसका? थैलिक अम्ल, थैलिक अम्ल। Okay done. अब अपने को क्या बनाना है? यहां से ये H two O remove लिख दो यहां पर, माइनस H two O. Clear? क्या बन गया प्रोडक्ट? प्रोडक्ट बन गया बेंजीन रिंग। ध्यान देना, C double bond O, C double bond O, इसे क्या लिखोगे नाम आप? Phthalic, phthalic anhydride. Okay, now अब चलते हैं आगे। अगली रिएक्शन में क्या होगा? अब आप रिएक्शन कराएंगे किसके साथ बेटा? NH3 के साथ। ठीक है, आपको स्क्रीन पर ही नजर आ रहा है। यहां से H2O remove हो जाएगा, माइनस H2O। Clear? क्या बनेगा? क्या बनेगा राजा? C double bond O, C double bond O, N H. क्या नाम है इसका? क्या नाम है इसका? थैलेमाइड। क्लियर? हाँ या ना, जल्दी बताओ। अब थैलेमाइड की अभिक्रिया किसके साथ बेटा? KOH के साथ, राइट। वापस क्या रिमूव हो गया? H2O। हर जगह H2O निकालना है। क्या बन गया बेटे? C double bond O N K C double bond O. यहां से H, यहां से OH। हाँ या ना? H2O remove.
नाउ आप, आप किसके साथ रिएक्शन कराएंगे? अब आप रिएक्शन कराएंगे किसके साथ? अब कराएंगे एल्किल हैलाइड के साथ। एल्किल हैलाइड के साथ जैसे ही आप रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ क्या बन जाएगा? सभी बच्चे ध्यान देंगे, जल्दी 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 आप रिएक्शन कराएंगे C H three C L, तो आपके पास क्या बन जाएगा? यहाँ से के सी एल रिमूव, हाँ या ना? आपके पास प्रोडक्ट क्या बना राजा? आपके पास प्रोडक्ट बना C double bond O N C H three, right. अब आपको क्या कराना है? आपके पास जो एच टू ओ बने हैं एक दो, यहाँ आप ले लो टू एच टू ओ, रिएक्शन कराओ, यहाँ से बंध तोड़ो, हाँ या ना? और आपके पास होंगे H O H H O H, हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ फटाफट, H O H H O H, clear. यहां से जैसे ही बंध टूटा, ये सी एच थ्री जो अपन ने यहां लिखा था, ये आपस में मिलकर क्या बना देंगे? क्या बना देंगे? ये बना देंगे। आपके पास प्रोडक्ट क्या बेटा? ये बन जाएगा सी एच थ्री एन के साथ में कितने हाइड्रोजन? दो, एन एच टू। साथ में क्या बन जाएगा? साथ में बनेगा क्या? यहां से ये टूटा, दो ओ एच यूं लग जाएंगे, वापस क्या बन जाएगा? थैलिक अम्ल, हाँ या ना? क्योंकि यहां से जैसे ये हटा, दोनों ओ एच ओ एच लग जाएंगे, वापस थैलिक अभिक्रिया। देखो ये एक चक्रीय अभिक्रिया नजर आ रही है स्क्रीन पर, आपको सभी को जल्दी जल्दी बता दीजिए, सभी बच्चे जल्दी से बता दीजिए हाँ या ना, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। ओके, सबको समझ में आया? फटाफट जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेना, अगर आपको आ गई तो बिना देखे बनाने की कोशिश जरूर करना। चले आइए जी, आइए चलते हैं आगे। चले अब देखते हैं अगली लास्ट अभिक्रिया आपकी कौन सी है। लास्ट अभिक्रिया है हाफमान, हाफमान ब्रोमेमाइड अभिक्रिया। सिक्स हाफमान ब्रोमेमाइड अभिक्रिया।
क्लियर? जल्दी से बता दो फटाफट फटाफट। तो चलते हैं जी। अब हाफमान ब्रोमाइड का मतलब होता है आपने जितने कार्बन की भी एल्केन ली है वो आधी रह जाती है, आधा, आधी रह जाती है। ठीक है, कैसे, जरा सभी बच्चे ध्यान देंगे। आपके पास है R C double bond O N H two, जब ये रिएक्शन करता है बी आर टू के साथ प्लस फोर के ओ एच या फिर फोर एन ए ओ एच के साथ, तो प्रोडक्ट बनता है आपके पास क्या, R N H two plus two N A क्या, प्लस टू क्या बेटा, two H two O plus N A, N A H या N A two C O three plus two N A B R. Clear, बात समझ में आई? अब ये कैसे बना, ये हुआ कैसे, इसकी मैकेनिज्म क्या है, सभी बच्चे ध्यान देंगे क्रियाविधि पे। यहां तक तो ये जनरल सी रिएक्शन थी, मैंने बता दी। अब मैकेनिज्म देखो, क्रियाविधि, क्रियाविधि क्या होती है, सभी बच्चे ध्यान देंगे। क्रियाविधि का क्या मतलब होता है? क्रियाविधि का मतलब होता है C H three C double bond O N H two, right? हाँ या ना, जल्दी से बता दो फटाफट। Reaction with B R two, okay. तो बी आर टू के साथ रिएक्शन करते ही क्या हुआ, सभी बच्चे मॉलिक्यूल को ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए। B R B R plus minus plus minus, यहाँ ऐसे लिख दो ताकि आपको सब कुछ क्लियरली दिखे। माइनस प्लस जुड़ गए, क्या बना बेटा, C H three C double bond O N H B R. Clear? अब इसकी रिएक्शन, पहली रिएक्शन सबको क्लियर है, हाँ या ना? C H three C double bond O N H B R, reaction with two क्या, रिएक्शन विथ टू के ओ एच, या फिर अपने पास क्या था, N A O H plus N A O H. Okay, सभी बच्चे बोर्ड की तरफ ध्यान देंगे। टूटा, टूटा। क्या बना बेटा, जल्दी से बताएंगे। C H three C double bond O, क्या बच गया बेटा? एन, जिसका नाम क्या है? Acyl nitrene. Clear? Okay done. चलते हैं आगे। अगली अभिक्रिया क्या होगी? जब एसिल नाइट्रीन बन जाता है तो रिएक्शन में इसका पुनर्विन्यास होता है। क्या होता है बेटा? पुनर्विन्यास। पुनर्विन्यास मतलब एटम की जगह चेंज हो जाती है। तो यहाँ डबल, जब ये क्या है आपके पास लोन पेयर है ना, तो ये यहाँ ट्रांसफर होगा और ये एन एच थ्री यहाँ। सभी बच्चे ध्यान देना, मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ, मेरे पास जो मॉलिक्यूल है उसको लिख रही हूँ केवल और केवल। अपने पास क्या था बेटा? सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ क्या था एन, उसने अपने इलेक्ट्रॉन दिए ये, और यहाँ क्या आ गया सी एच थ्री। ये सबको समझ में आ रहा है हाँ या ना? जल्दी बताओ। यहाँ से सी एच थ्री यहाँ आ गया और इसने यहाँ बंद बना लिए। इसको आप ऐसे भी लिख सकती हैं, कैसे? C H three N C double bond C double bond O. Clear? हाँ या ना, जल्दी से बताओ। इसका नाम है methyl isocyanate. Methyl isocyanate. Clear बेटा? यस और नो? जल्दी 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 चलें। अब इसकी रिएक्शन आप किसके साथ करा दें? मिथाइल आइसोसाइनेट की reaction C H three single bond and double bond, इसकी रिएक्शन आप करेंगे टू के ओ एच या फिर टू क्या था आपके पास N A O H two. Clear? क्या बनेगा राजा? जल्दी से फटाफट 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 सामने मैं बता देती हूँ अभी। एन ए ओ एच दो है, है ना, तो अपने पास क्या होगा, अपन इसको एस तोड़ेंगे। कैसे? एन ए ओ फिर H, H O N. Clear? ये यहां से यूं टूटा और ये यहां जुड़ गया, राइट? हाँ या ना? क्या बना? C H three N H two one degree amine plus N A two C O three. हाँ या ना? देखो सोडियम दो, कार्बन एक, एक दो तीन, oxygen, N A two C O three. Clear है? Okay done. अब बचता है आपके पास दो एन ए ओ एच यहाँ काम आ गए, एक यहाँ, तीन हो गए, एक बच गया, वन एन ए ओ एच बच गया साथ में क्या बच गया, साथ में क्या बच गया आपके पास, यहाँ पर क्या बना था, एच बी आर, हाँ या ना, वो एच बी आर भी बच गया, एच बी आर क्या बन जाएगा बेटा, के ओ एच एन, हाँ या ना, एच बी आर है ना, तो क्या होगा वो एच, तो यहाँ क्या आएगा भाई, यहाँ आएगा N A B R plus H two O. तो भौतिक गुणधर्म क्या होते हैं? जनरली बच्चों आप सबको पता है, मैंने ऑर्गेनिक के लगभग सारे चैप्टर्स कवर कर लिए हैं। ये लास्ट टॉपिक है आपका, है ना, लास्ट चैप्टर है मतलब कहने का। तो वहां पर हम सब जब भी भौतिक गुणधर्म पढ़ने आए हैं तो हमने देखा है कि हमेशा हम भौतिक अवस्था, उसकी गंध कैसी होती है, उसकी रंग कैसे होते हैं, उसकी विलयता जल में या ध्रुवीय या अध्रुवीय विलायकों में किस तरह से वो कार्य करते हैं, ये सब भी हमने डिस्कस किया ही था, हर जगह किया है, तो अब तो आपको याद हो गया होगा। तो यहाँ पर भी यही डिस्कशन होगा। तो सबसे पहले भौतिक अवस्था, भौतिक अवस्था यदि आप बात करते हैं, जो जनरल कॉन्सेप्ट क्या कहता है, जनरल कॉन्सेप्ट ये कहता है कि जब भी आप भौतिक अवस्थाओं की बात करेंगे तो जब आपके पास में आर समूह बढ़ता जाता है, क्या होता जाता है राजा, ये समूह जब बढ़ता जाता है तो क्या होते जाते हैं, भौतिक अवस्था जो है वो गैस से किसमें कन्वर्ट हो जाती है, द्रव में, और आर बढ़ाने पर लास्ट में क्या हो जाता है, वो ठोस में बदल जाते हैं। जितने एल्किल ग्रुप बढ़ते जाएंगे उसका भार यानी अणु भार बढ़ता जाएगा, और अणु भार बढ़ने के साथ ही वो गैस से द्रव, द्रव से ठोस में बदल जाते हैं। तो सिंपली यहाँ भी यही लिखा गया है कि निचली एलिफैटिक एमाइन यानी कि मछली जैसी गंध वाली गैसें देती है, बहुत ही दुर्गंध वाली गंध होती है, इसमें सड़ी हुई मछली या सड़े हुए अंडे जैसी गंध आती है। तीन या अधिक कार्बन वाले परमाणु जो हैं वो द्रव अवस्था में आ जाते हैं, और उससे अधिक यदि आप बात करें तो वो ठोस एमिन बन जाते हैं। जैसा कि मैंने आपको एक छोटा सा ट्रिक बता ही दिया स्टार्टिंग में कि यदि आर समूह जितना बढ़ता जाएगा उतना ही एमिन जो है वो गैस से द्रव, द्रव से ठोस में बदलता जाएगा। और याद रखें एमिन की जो गंध होती है वो मछली जैसी होती है, ठीक है। अब आप सोचें मछली की गंध कैसी होती है, बहुत ही बहुत ही तीक्ष्ण गंध होती है, है ना। जहाँ मछलियां बेची जाती है उस मार्केट में कभी आना जाना हो, ऐसा तो है नहीं कि हम जाते ही नहीं है, ऐसा कोई वो तो नहीं लिखा हुआ है कहीं भी, मार्केट है वहां से निकलना होता है और सब चीजें अपनी जगह सही है, किसी को भी गलत वलत नहीं कहते हैं हम, है ना। जिसका जो खाना पीना है वो सब होता ही है, ऐसा कुछ नहीं है। तो वहीं पर ये बात है, तो वहां जाएंगे तो आपको पता चल ही जाता है कि यहाँ पे किसी स्मेल आती है। ये जनरल लाइफ में भी बहुत ज़रूरी है, कुछ चीज़ें प्रैक्टिकल भी अनुभव बच्चों करनी चाहिए, इसीलिए तो हम पढ़ते हैं भाई। पढ़ने का रीज़न क्या है कि हम सभी चीज़ों को इक्वली ट्रीट करें।
चलें बेटा, बात समझ में आ गई, भौतिक गुण सभी को क्लियर हो गया तो एक बार जरा हम सब जरूर भेज दें सभी बच्चे फटाफट फटाफट, ठीक है। पता तो चले कि मेरे बच्चे अब मेरे से कितना प्यार करते हैं, जल्दी आ जाओ। फिर आता है अगला क्वथनांक। बेटा आप सब जानते हैं कि अणुभार जितना ज्यादा होता है बंध उतना ही प्रबल होता है और क्वथनांक उतना ही ज्यादा होता है। या यूं कह दूं कि अणुभार समानुपाती किसके राजा, अणुभार समानुपाती क्वथनांक होता है। हाँ या ना, जल्दी बताओ। It's a very simple और quick trick to learn this, clear. तो आप जल्दी से इसे याद कर सकते हैं कि अणुभार जब भी बढ़ेगा, किसी भी यौगिक के बारे में बात सक-, बात कर सकते हैं आप, जरूरी नहीं है कि आप केवल एमिन की ही बात कर रहे हैं, किसी में भी पढ़ेंगे तो भी अणुभार हमेशा बढ़ने पर क्वथनांक बढ़ते ही हैं। ओके डन, तो चलते हैं आगे। तो इसके बाद तो क्वथनांक में लिखा है ना बेटा, तृतीयक एमाइन को छोड़कर सभी ध्रुवीय अंतराण्विक हाइड्रोजन बंध बनाने में सक्षम है। ये बात बाद में समझाऊंगी अच्छे से, क्योंकि ये बात तृतीयक एमीन के लिए कर भी रहा है तो हाइड्रोजन जितने कम होते जाते हैं तो हाइड्रोजन बंध बनना भी कम हो जाता है, और हाइड्रोजन बंध कम हो जाएगा बनना तो बंध प्रबल हो जाते हैं और क्वथनांक बढ़ जाता है। वहीं पर बात करूं घुलनशीलता, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एमीन भी ध्रुवीय होता है तो ये जल के अणु के साथ डिसॉल्व होता है। जल के अणु के साथ डिसॉल्व जो होता है वो एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री में यदि मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा घुलनशील एक डिग्री, फिर दो डिग्री और तीन डिग्री। ऐसा क्यों है मैम? एक डिग्री सबसे ज्यादा है, दो डिग्री कम है, तीन डिग्री सबसे कम है, क्यों भाई ऐसा क्यों है? बेटा छोटी सी बात है, छोटी सी बात है जिसे नोट डाउन करेंगे आप सब और आप लिखेंगे कि जब एक डिग्री एमीन होता है तो वहाँ दो हाइड्रोजन होते हैं, दो डिग्री में बेटा एक हाइड्रोजन होता है और तीन डिग्री में हाइड्रोजन अनुपस्थित होता है। इसकी वजह से हाइड्रोजन बंध नहीं बन पाता है जल के साथ। किसके द्वारा? एमीन के द्वारा। तो एमीन हाइड्रोजन बंध नहीं बना सकता है, नहीं बनाने के कारण क्या हो जाता है, इसमें घुलनशीलता धीरे धीरे कम हो जाती है। It is clear now? It is clear now? Say yes और नो, से यस और no? Yes, okay, thank you so much, thank you. फटाफट थम्स अप भेज दो ताकि मेरे को बात समझ में आ जाए, मुझे भी आ जाए कि मेरे बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। तो जल्दी से भौतिक गुणधर्म सभी का क्लियर हुआ तो जल्दी से बता दो कि यस मैम हमारा क्लियर है। अब तो बात समझ में आने लग गई होगी, अब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मन लगने लग गया होगा सभी बच्चों का, हाँ या ना? करत करत अभ्यास जड़वत हो सुजात, है ना। लगातार अभ्यास करने से तो जड़ वस्तु भी चलना चलमान हो जाती है, हम तो फिर भी इंसान है भाई, क्यों सही है। चलो जी चलो, अब चलते हैं आगे।
अब अपन देखते हैं कि रासायनिक गुणधर्म जो होते हैं, रासायनिक गुणधर्म जो होते हैं बेटा, मैं बात करूं तो पहले सबसे पहले मैं आपके रासायनिक गुणधर्म का चार्ट बनाना चाहूंगी। किसका? रासायनिक गुणधर्मों का। तो रासायनिक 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 गुणधर्म, क्लियर? सभी बच्चे ध्यान देंगे। रासायनिक गुणधर्म की जो बात करते हैं तो इसमें टोटल सात रिएक्शन है। One two three four five six और सेवन। यस और नो? यस और नो? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ कितनी रिएक्शन है? One two three four five six और सेवन। क्लियर है? हाँ या ना, जल्दी बताओ, क्लियर है? ठीक है। अब पहली अभिक्रिया कौन सी है, सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे। पहली अभिक्रिया जो है, पहली अभिक्रिया है कि एमीन के द्वारा क्षारीय गुणों का प्रदर्शन। क्षारीय गुण यानी इनकी जो क्षारीय प्रवृत्ति होती है वो किस तरह की होती है, वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। क्लियर? सेकंड जो रिएक्शन है वो आपका है क्या बेटा? एल्किलीकरण। क्या है बेटा? सेकंड अभिक्रिया क्या है राजा? एल्किलीकरण। करण, करेक्ट बेटा। थर्ड रिएक्शन कौन सी है राजा? थर्ड रिएक्शन है आपकी एल्किलीकरण के बाद में एसिटिलीकरण। एसिटिलीकरण, ठीक है, एसिटिलीकरण। फिर आती है अगली अभिक्रिया अपना कार्बिल एमीन अभिक्रिया। It's a very very important reaction. क्या है? कार्बिल एमीन अभिक्रिया। ये दो तरह की समझाई जाएगी, किस किस में? एलिफेटिक एमीन और एरोमेटिक एमीन।
क्लियर, एरोमेटिक एमाइन। और आपकी कौन सी रिएक्शन, पांचवी रिएक्शन बताई जाती है नाइट्रस अम्ल के साथ। अलग अलग कलर से इसीलिए लिख रही हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। नाइट्रस अम्ल के साथ। और उसके बाद रिएक्शन आती है कौन सी कौन सी कौन सी भाई? <clears throat> आपके पास अगली रिएक्शन आती है छठी, एसिल क्या सल्फोनीकरण या हिंसबर्ग अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया। मैं हिंसबर्ग ही लिख देती हूँ ताकि याद रहे मेरे बच्चों को, हिंसबर्ग अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया। क्लियर, बात समझ में आ गई। और सातवीं और लास्ट अभिक्रिया है इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। क्लियर है राजा, बात समझ में आ गई। सात की सात रिएक्शन कितने बच्चों की क्लियर है, जल्दी से बता दो। सातों अभिक्रियाओं के नाम कितने बच्चों को याद हो चुके हैं। पहली अभिक्रिया क्या है? क्षारीय गुण। दूसरी है एल्किलीकरण, तीसरी है एसिटिलीकरण, है ना, और एसिटिलीकरण। और चौथी अभिक्रिया है कार्बिल एमिन परीक्षण, जिसे आइसोसाइनाइड परीक्षण भी कहते हैं। ये प्राथमिक एमिन या यूं कहूं कि एरोमेटिक और एलिफेटिक दोनों में दिखाई जा सकती है। वहीं पर आपकी पांचवी अभिक्रिया का नाम क्या है? पांचवी अभिक्रिया है नाइट्रस अम्ल के साथ। छठी है हिंसबर्ग अभिकर्मक के साथ। इसका नाम क्या है? हिंसबर्ग अभिकर्मक जो रिएक्शन होती है वो है एरिल सल्फोनिक क्लोराइड के साथ अभिक्रिया है। साथ ही साथ सातवीं अभिक्रिया है आपकी क्या बेटा? इलेक्ट्रॉन्स नहीं प्रतिस्थापन अभिक्रिया। सभी बच्चों को यदि क्लियर हो गया है तो फटाफट चार्ट का आप एक स्क्रीनशॉट लेंगे। सभी बच्चे फटाफट फटाफट झटाझट जल्दी से ले लो मेरे राजकुमारों।
मेरी राजकुमारियों, ले लिया? ओके डन। चलते हैं आगे, रासायनिक गुण की बात क्लियर है। अब चलते हैं आगे, रासायनिक अभिक्रियाएं जो हैं उनमें सबसे पहला है आपका मूल चरित्र, जो हम क्षारीय गुण की बात कर रहे हैं उसे अपन यहीं से डिस्कस करना शुरू करेंगे। तो ये कहा जा रहा है कि सबसे पहले अमीनों का मूल चरित्र जो है वो क्या होता है। तो कहा गया कि नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन के एकाकी एकाकी जोड़े की उपस्थिति के कारण एमीन क्षारीय गुण प्रदर्शित करते हैं। ये पानी के तुलना में अधिक मजबूत आधार है और इसीलिए उनके जलीय घोल में पानी का प्रोटोनेटेड हो जाता है। ये क्या कह रहा है, जैसे आपके पास एमीन है एन एच एच, सही है। अब यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल है, ठीक है, तो ये इसके साथ जुड़ जाता है, राइट। और ये ऐसे भी जुड़ सकता है आर एन एच, क्योंकि इसके पास लोन पेयर है, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आपके पास एच ओ एच होगा, तो ये इस हाइड्रोजन को ले लेगा और ये क्या बन जाता है, R N H three positive, right, O H negative. तो इस प्रकार प्रोटोनेटेड भी हो जाता है क्योंकि इसके पास लोन पेयर मौजूद है, और जिसके पास लोन पेयर ज्यादा अवेलेबल रहेंगे, जिस एमिन के पास आराम से जो एन एच, जो लोन पेयर दान कर सकता है, वो उतना ही ज्यादा क्षारीय प्रवृत्ति का होता है। It is clear now, it is clear now, बात समझ में आ गई? से यस और नो, बताओ ना राजा, समझ आया कि नहीं? क्लियर है? Okay done. तो हमेशा ध्यान करो क्योंकि लोन पेयर प्रेजेंट होने की वजह से ही ये क्या हो जाते हैं, जलीय विलयन में प्रोटोनेटेड हो जाते हैं और यही इसके क्षारीय गुण को प्रदर्शित करता है। चले तो आइए अगला है कि एरोमेटिक एमीन अमोनिया और एलिफेटिक एमीन की तुलना में बहुत कम क्षारीय होते हैं। ऐसा क्यों? सभी बच्चे ध्यान देंगे। जैसे अपने पास है C H three N H two, ठीक है, ध्यान देना, C H three C H three N H, ठीक है, एक आता है C H three C H three N C H three C H three, ठीक है। वहीं पर अगर आप बात करें एनिलीन की या एरोमेटिक एमीन की तो क्या होगा। अब ये है सब एलिफेटिक, हाँ या ना, इनमें कोई रेजोनेंस नहीं है। क्या नहीं है इनमें? नो रेजोनेंस। नो रेजोनेंस यानी अनुनाद नहीं, हिंदी में लिखो अनुनाद नहीं है, अनुनाद नहीं है तो ये आसानी से क्या हो जाएगा, किसी दूसरे के लिए अवेलेबल हो जाएगा, किसी दूसरे के लिए क्या है, उपस्थित है, हाँ या ना। और इलेक्ट्रॉन युग्म दान करना ही क्या कहलाता है, क्षारीय प्रवृत्ति कहलाता है। ये थ्योरी किसके अनुसार है भाई, लुईस के अनुसार। लुईस के अनुसार ये थ्योरी क्लियर है। तो यहाँ पर लोन पेयर अवेलेबल है। अब किसमें ज्यादा अवेलेबल है, ये एक जना इलेक्ट्रॉन दे रहा है प्लस आई इफेक्ट की वजह से। अब ये मत पूछना मैम प्लस आई क्या होता है, मैंने बताया हुआ है जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, जिसने नहीं पढ़ा है जाके पढ़ सकता है वो। भूमिका मैम के चैनल पर ही मैंने जीओसी का एक अलग से कॉन्सेप्ट बनाकर वीडियो डाला हुआ है, जाकर देख सकते हैं जनरल कार्बनिक रसायन का, जिसको भी नहीं पता है वो देख सकते हैं। तो प्लस आई इफेक्ट होने की वजह से एक में ही है, यहाँ प्लस आई प्लस आई दो है, यहाँ पर प्लस आई प्लस आई तीन है। तो देखो एक को तो एक ही भाई दे रहा है, एक को दो भाई पैसे दे रहे हैं, एक को तीन भाई पैसे दे रहे हैं, तो सबसे ज्यादा दान कौन करेगा, जिसको तीन भाई पैसे दे रहे हैं। तो तीनों भाई देने की वजह से ये क्या कर देगा, ये कम दान देगा, ये देगा और ये सबसे ज्यादा दान देगा। हाँ या ना, जल्दी बताओ। तो तीन डिग्री जो है वो सबसे ज्यादा क्या होगा, क्षारीय गुण, फिर दो डिग्री और फिर एक डिग्री। यस और यस और नो, जल्दी बताओ। बात समझ, क्षारीय गुण की प्रवृत्ति समझ में आई? ये तीन डिग्री, दो डिग्री और एक डिग्री, तीन सौ इक्कीस। क्लियर है सभी का? जल्दी से बताओ। तो क्षारीय गुण की उपलब्धता, ठीक है। नाइट्रोजन परमाणु पर साझा इलेक्ट्रॉन युग्म बेंजीन। अब आता है दूसरा कॉन्सेप्ट जिसमें अपन बेंजीन रिंग की बात करते हैं। अगर बेटा बेंजीन रिंग की आप बात करेंगे तो बेंजीन रिंग में एन एच टू समूह जो है वो लोन पेयर नहीं देगा। क्यों? क्योंकि ये अनुनाद में भाग लेता है। अनुनाद उपस्थित होने के कारण इसकी क्षारीयता कम हो जाती है। अनुनाद के कारण क्षारीयता क्या हो जाती है बेटे, क्षारीयता कम हो जाती है। क्लियर है? यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ बात। यस और नो, डन, शाबाश। फटाफट थम्स अप भेज दो, फटाफट थम्स अप भेज दो। ओके जी, ओके। अब चलते हैं, दूसरी है, अगला रिएक्शन है कि क्षारीय गुण। वैसे तो हम बात करके आए हैं पर इसमें बताया है तो हम बात फिर भी कर ही लेते हैं। तो क्षारीय गुण क्या होता है, एमीन एल्किल समूह से उच्च वर्ग की एमीन बनाती है। इस प्रतिक्रिया में एमीन न्यूक्लियोफाइल के रूप में कार्य करती है। न्यूक्लियोफाइल यानी कि एमिन जो है, अगर आप बात करेंगे तो ये NH2 group है और ये लोन पेयर यहाँ दे रहे हैं, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो जाएगी बेटे, यहाँ पर ये बंद टूट जाएगा, यहाँ माइनस, यहाँ डबल बॉन्ड NH2, राइट? हाँ या ना, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। तो यहाँ पर प्लस चार्ज इंगित हो गया। अब ये आ जाता है कि यहाँ पर बेंजीन रिंग जो है आपकी क्या कर रही है, बेंजीन रिंग जो है आपकी क्या कर रही है बेटा, बेंजीन रिंग जो है वो न्यूक्लियोफाइल की तरह कार्य कर रही है। अब ये कोई भी इसके ऊपर कौन इलेक्ट्रोफाइल अटैक कर सकता है, राइट? यानी ये खुद क्या होती है, हमेशा इलेक्ट्रॉन धनी होती है, इलेक्ट्रॉन जो है इसके पास ज्यादा उपस्थित होते हैं। ये बात सबको क्लियर है? तो जल्दी से बता दीजिए यस और नो, फटाफट बता दीजिए, जल्दी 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 सभी बच्चे। ओके जी, ओके डन, चलें आगे, जल्दी बताओ, जल्दी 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 चलें जी आगे, बिल्कुल जी चलते हैं आगे। ये सबको क्लियर हो चुका है, तो अब देखते हैं हम अपनी अगली अभिक्रिया जो है वो अभिक्रिया क्या है राजा, अपनी अगली अभिक्रिया है बेटे क्या, अपनी अगली अभिक्रिया है दूसरा क्या है, एल्किलीकरण। क्या है बेटे, एल्किलीकरण। आप सब जानते हैं एल्किलीकरण का मतलब क्या होता है। क्या होता है, जब किसी भी एमिन की रिएक्शन के बार बार कराई जा रही है किसके साथ, एल्किल हैलाइड के साथ, तो वो क्या हो जाता है, एल्किलीकरण हो जाता है और वो क्या बनाता है, चतुष्क अमोनियम लवण बनाता है। जैसे आपके पास क्या है बेटा, C H three N H two है, रिएक्ट विथ किसके साथ बेटा, react with C H three C L, right. तो मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए। तो हम भी यहाँ पर मॉलिक्यूल को ऐसे ही अरेंज करेंगे। कैसे, सी एच थ्री एन, यहाँ पर एच, यहाँ पर H plus C L C H three, यहाँ से ये क्या हो गया, रिमूव हो गया और क्या बन गया, C H three N C H three H. फिर से किसके साथ reaction, C L C H three के साथ। फिर से क्या बन गया, C H three N C H three C H three. फिर से यदि आप रिएक्शन करा रहे हैं C H three C L, तो अब आपके पास हाइड्रोजन तो है नहीं, तो ये अब क्या करेंगे, यहाँ से टूट कर यहाँ पर अटैक करेंगे, तो क्या बन जाएगा, C H three N C H three C H three C H three और कौन सा चार्ज, पॉजिटिव चार्ज, और क्या आ जाएगा सी एल माइनस। इसका नाम क्या है? चतुष्क अमोनियम लवण। यस और नो, जल्दी बताओ, यस और नो, या या ना, जल्दी से बता दीजिए, फटाफट बता दीजिए सभी बच्चे। अब आप लोग सब बच्चे, आपके लिए ये होमवर्क है कि आप एनिलीन का भी चतुष्क अमोनियम लवण खुद बनाकर देखेंगे कि क्या इसका चतुष्क अमोनियम लवण बनता है और वो ज्यादा स्थायी होता है या नहीं। सभी बच्चे मुझे बनाकर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर जाएंगे, ओके, ताकि मैं अगली क्लास में बता सकूं। चलें सेकंड, थर्ड रिएक्शन है बेटा क्या आपकी? थर्ड रिएक्शन है राजा, थर्ड रिएक्शन का नाम है बेटा क्या? थर्ड रिएक्शन का है एसिटिलीकरण। क्या है बेटा? एसिटिलीकरण। एसिटिलीकरण किसे कहते हैं? एसिटिल क्लोराइड की रिएक्शन किसके साथ करवाइए जी? एसिटिलीकरण की रिएक्शन एमिन के साथ कराइए। तो आप किसके साथ कराएंगे? अब मैं करवा रही हूँ एरोमेटिक एमिन के साथ, ठीक है। यहाँ पर आपका नाइट्रोजन, यहाँ पर आपका हाइड्रोजन और यहाँ पर क्या जुड़ा हुआ है? C L C double bond O C H three, right. यहाँ से मॉलिक्यूल में क्या रिमूव हुआ राजा? एच सी एल रिमूव हो जाता है और क्या बन जाता है? क्या बन जाता है? ये बन जाता है क्या बेटे? N H C double bond O C H three. हाँ या ना जल्दी से बता दीजिए, हाँ या ना जल्दी से बता दीजिए। बात सभी को समझ में आ गई होगी। एन एसिटिल बेंजीन, हाँ या ना जल्दी जल्दी बताओ फटाफट। सबको ये रिएक्शन समझ में आई। आप इस रिएक्शन को एलिफेटिक कंपाउंड्स में भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ तक क्लियर। अब चलती हूँ आगे। अगली अभिक्रिया जो है आपकी चौथी अभिक्रिया क्या है राजा? चौथी अभिक्रिया है आपकी जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है, यूं तो तीसरी अभिक्रिया नहीं थी, ये दूसरी थी। अब आपकी तीसरी अभिक्रिया, क्योंकि क्षारीय गुण पहली अभिक्रिया थी, पर भी ठीक है। अब है एसिटिलीकरण। अच्छा एसिटिलीकरण हो गया, ओके ओके डन। तो फिर चौथी है कार्बिल एमीन अभिक्रिया। कार्बिल एमीन अभिक्रिया ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसे कार्बिल एमीन अभिक्रिया क्यों कहते हैं? इसे आइसोसाइनाइड परीक्षण भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आइसोसाइनाइड परीक्षण भी कहते हैं। क्यों क्यों कहते हैं इसको? सबसे पहले, सबसे पहले सभी बच्चे नोट डाउन करेंगे, सभी बच्चे नोट डाउन करेंगे कि यहाँ पर सबसे पहले ध्यान रखने वाली बात क्या है। सबसे पहले ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पर आपको प्राथमिक एमीन का परीक्षण किया जाता है, प्राथमिक एमीन का परीक्षण होता है। ठीक, दूसरी बात, दूसरी बात इंपॉर्टेंट क्या है, इस दौरान क्या होता है, शुद्ध क्लोरोफॉर्म परीक्षण होता है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है, तीसरी इंपॉर्टेंट बात है कि इसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, इसके द्वारा हम लोग हमेशा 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 प्रोडक्ट में, उत्पाद में हमें क्या प्राप्त होता है, उत्पाद में कार्बिल एमीन प्राप्त होता है, कार्बिल एमीन प्राप्त होता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, कार्बिल एमीन अभिक्रिया। Okay done, it is clear now, yes और नो? ये तीनों पॉइंट, सबसे पहले क्या, प्राथमिक एमीन का परीक्षण, दूसरा शुद्ध क्लोरोफॉर्म की पहचान, और तीसरा क्या है, कार्बिल एमीन बनता है, इसलिए इसे हम कार्बिल एमीन अभिक्रिया कहते हैं। क्लियर है बात समझ? इस कार्बिल एमीन को ही अगर आईयूपीएसी भाषा में बोलूं तो हम लोग आइसोसाइनाइड लिखते हैं, तो उसे आइसोसाइनाइड परीक्षण भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें भी एक बहुत ही दुर्गंधकारी गंध आती है। चले बात समझ में आई? तो सबसे पहले रिएक्शन को देखते हैं, इसकी कॉमन रिएक्शन क्या है उसे देख लेते हैं। तो कॉमन रिएक्शन होती है बेटा C H three N H two, C H three N H two react with chloroform C H C L three react with three K O H. Reaction में प्रोडक्ट क्या बनेगा, C H three N C isocyanide plus two K C L plus two H two O. Yes और नो? जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो कि बात समझ में आई है या नहीं सभी बच्चों को। अच्छा अच्छा अच्छा, थ्री के सी एल और थ्री एच टू ओ, अच्छा थ्री लिया है ना वहाँ, ओके जी, ओके, चलें अब इसकी क्रियाविधि देखो। क्रियाविधि सभी बच्चे देखेंगे ध्यान से, सभी बच्चे ध्यान से क्रियाविधि को नोट भी कर लेना भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले क्या करना, कुछ नहीं, सबसे पहले C H C L three react with K O H, ठीक है। आप सब बोर्ड की तरफ देखो, C H C L three जो है आपके पास, उसको थोड़ा सा खोल के लिख लो, मॉलिक्यूल को ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए, right. C H C L C L और सी एल, यस और नो, से यस और नो। अब देखो बेटा, यहां से क्या निकला, के सी एल, और यहां से ओ एच और ये एच, ठीक है। तो प्रोडक्ट में क्या बना राजा, प्रोडक्ट में बना आपका सी सी एल टू, जिसमें माइनस डाई डाई क्लोरो कार्बीन, ठीक है, यस और नो। प्लस साथ में क्या निकल गया, के ओ एच, प्लस साथ सॉरी के सी एल, के सी एल, साथ में क्या निकल गया, एच टू ओ। यहां तक सबका क्लियर है, यहां तक सबका क्लियर है, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो, डाइक्लोरोकार्बिन। अब ये अनस्टेबल है, ये तो अस्थाई है, अब अस्थाई है तो दूसरी रिएक्शन क्या होगी, दूसरी रिएक्शन क्या होगी, दूसरी रिएक्शन होगी सी सी एल टू के साथ रिएक्शन कौन करेगा राजा, एमीन करेगा, फटाफट ही कर लेगा, फटाफट ही एमीन क्या कर लेता है, इसके साथ रिएक्शन कर लेता है। और जब ये ऐसे रिएक्शन करता है तो ये इसके ऊपर अटैक कर देता है, और क्या बन जाता है, और क्या बन जाता है, और बन जाता है आपका क्या बेटे, आर, या फिर मैं यूं लिख दूं बेंजीन रिंग, उसके साथ में क्या नाइट्रोजन, फिर यहाँ भी हाइड्रोजन, यहाँ भी हाइड्रोजन, यहाँ पर क्या सी, इधर सी एल और इधर सी एल। हाँ या ना, जल्दी जल्दी बताओ। यानी आपके पास जो ये मॉलिक्यूल है क्या एन, इसके साथ क्या लगा हुआ है, इसकी बजाय यहाँ बेंजीन रिंग, और इसके यहाँ पर लगा लो, ज्यादा अच्छे से दिखेगा, H H C C L C L, यहाँ से दोनों बन गए। और क्या बन गया बेटा अपने पास, हाँ या ना जल्दी बताओ, एन ट्रिपल बॉन्ड सी, हाँ या ना, एल्किल आइसोसाइनाइड या क्या बेंजीन, हाँ या ना, एरिल कंपाउंड है, है कि नहीं, जल्दी बताओ, फेनिल आइसोसाइनेट। क्लियर है, बाईस बात समझ में आ गई। ये क्या है आपका इसे आप उसमें भी कर सकते हैं, किसके साथ, सी एच थ्री, तो मेथिल आइसोसाइनेट, ठीक है, फेनिल आइसोसाइनेट लिख दिया। क्लियर है सभी का? तो अब चलते हैं आगे। अब अपने पास क्या बचा हुआ है, अब अपने पास बचा हुआ है बेटा क्या, अपने पास टू के ओ एच बचा हुआ है, और आपके पास क्या बचा हुआ है बेटा, टू एच सी एल बचा हुआ है। दोनों रिएक्शन करेंगे तो क्या बनेंगे, two K C L plus two H two O. कितने एच टू ओ निकल गए, एक दो तीन एच टू ओ और दो, और के सी एल कितना है, एक, थ्री के सी एल। यस और नो, जल्दी से बताओ, जल्दी से जल्दी से जल्दी से, सभी बच्चे फटाफट बताएंगे, बात समझ आई है या नहीं, सभी बच्चों को जल्दी जल्दी बताओ, फटाफट बताओ ताकि बात क्लियर हो जाए। ओके डन। चले, सबसे इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है ये, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे आइसोसाइनाइड परीक्षण भी कहते हैं। सब अच्छे से नोट कर लेना। चले आगे आ जाओ। अब आती है आपकी पांच नंबर अभिक्रिया, जिसका नाम क्या है, फाइव नंबर अभिक्रिया है, जिसका नाम है बेटा क्या, नाइट्रस अम्ल के साथ अभिक्रिया। नाइट्रस अम्ल के साथ अभिक्रिया है तो वो क्या होती है, लिखो भाई, नाइट्रस अम्ल के साथ अभिक्रिया। अभिक्रिया क्लियर है, हाँ या ना, सही है सबका? तो नाइट्रस अम्ल के साथ अभिक्रिया जब होती है तो क्या होता है, कुछ नहीं, जब आप क्या करते हैं भाई, जब आप रिएक्शन कराते हैं सी एच थ्री बेंजीन के साथ, देख लो एल्किल के साथ तो आप सब जगह देखे ही हो, तो यहाँ पर एन एच और एच, एच एन ओ टू है, तो यहाँ पर क्या बन जाता है भाई, एच एन ओ टू की रिएक्शन ओ एच एन और क्या बन जाता है, डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। यहाँ से मॉलिक्यूल गया, यहाँ से भी गया, यहाँ भी गया, ठीक है। तो क्या प्रोडक्ट बन जाता है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी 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 फटाफट बताएंगे कि नाइट्रस अम्ल के साथ जब अभिक्रिया होती है तो क्या बन जाता है। तो नाइट्रस अम्ल के साथ अभिक्रिया होने से बेटा हमेशा क्या बन जाता है, इसमें ये कह रहे हैं कि एच सी एल के साथ भी अभिक्रिया कराओ, प्लस और माइनस। क्यों? क्योंकि नाइट्रस अम्ल कैसे बनता है, नाइट्रस अम्ल बनने की मैकेनिज्म क्या है पता है, एन ए एन ओ टू, ये मैं बता चुकी हूँ, N A N O two plus किसके साथ रिएक्शन बेटा, एच सी एल के साथ, हाँ या ना। तो यहाँ बन जाता है क्या, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड। पता है ना कैसे बनाया था मैंने, बताया था ना लास्ट क्लास में, सबको पता होना चाहिए बनाना बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड कैसे बनता है, मैंने बहुत बार बता दिया है, इसीलिए यहाँ पर आज डायरेक्ट ही लिख रही हूँ। अब यदि आप इसके साथ रिएक्शन कराते हैं C H three N H H plus क्या बेटा O H N double bond O plus किसके साथ बेटा एच सी एल के साथ, तो आप यही रिएक्शन कराएंगे और आपके पास क्या बन जाता है, आपके पास बन जाता है कौन सी अभिक्रिया आपके पास बन जाती है C H three N two plus C L minus, लेकिन ये अनस्टेबल है तो ये रिएक्शन एच टू ओ के साथ करके वापस क्या बन जाती है सी एच थ्री ओ एच, यानी ये एल्कोहल में कन्वर्ट हो जाती है। लेकिन यहाँ पर बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड स्थायी कंपाउंड है, ओके, तो यहाँ पर एल्कोहल नहीं बनता है। बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड जो अगर यहाँ पर यदि मेथिल ग्रुप है तो यहाँ पर क्या बन जाता है, एल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है। अगली अभिक्रिया है कौन सी भाई, छठी अभिक्रिया कौन सी है भाई, जल्दी से बताओ। एरिल सल्फोनिल क्लोराइड यानी हिंसबर्ग, हिंसबर्ग अभिक्रिया। हिंसबर्ग अभिकर्मक में हमेशा बेटा एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री एमीन में अंतर होता है, एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री, राइट। तो एक डिग्री में क्या होता है, सभी बच्चे ध्यान देंगे, एक डिग्री देखो सभी बच्चे ध्यान देना, यहाँ पर अपने पास क्या है C six H five N H और एच, ठीक है। हिंसबर्ग अभिकर्मक होता है ये बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड, ठीक है। अब यहां से ये क्या कर लेता है, यहां से ये एच सी एल रिमूव कर लेता है और क्या बन जाता है, बेंजीन रिंग। कुछ नहीं है, बड़ा इजी है। वापस क्या जुड़ गया, एन एच वही सी सिक्स एच फाइव। एक डिग्री में संभव है, दो डिग्री में आओ, C six H five N H C six H five, right. अब यहाँ पर वही रिएक्शन क्या भाई, benzene ring S double bond O double bond O C L, ये एच सी एल रिमूव, तो क्या बन गया भाई, सी सिक्स एच फाइव का होल ट्वाइस एन S double bond O double bond O, और क्या होगा? बेंजीन रिंग। क्लियर है यहां तक क्लियर? लेकिन तीन डिग्री में क्या होगा? तीन डिग्री में C six H five, C six H five, C six H five, तो यहां पर एच है ही नहीं, तो नो रिएक्शन। क्लियर? हाँ या ना, जल्दी से बताओ। यानी कि हिंसबर्ग अभिकर्मक का उपयोग एक डिग्री दो डिग्री एमिन के परीक्षण में भी किया जाता है कि एक डिग्री एमिन होगी, दो डिग्री एमिन होगी या तीन डिग्री। यदि हिंसबर्ग अभिकर्मक को आपने एमिन में डाला, अगर अभिक्रिया तुरंत हो गई समझ जाओ वो एक डिग्री है, थोड़ा सा टाइम लगा दो डिग्री, और बिल्कुल भी नहीं हुई तो मतलब वो तीन डिग्री अभिक्रिया है। क्लियर है सबका? ओके जी ओके, फटाफट थम्स अप भेजो अगर क्लियर है तो। अगली अभिक्रिया है लास्ट सेवन नंबर, और वो है आपकी क्या? इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, इसमें तीन अभिक्रियाएं हैं, सभी बच्चे ध्यान देंगे। पहली है कौन सी बेटा? सबसे पहले है ब्रोमीनीकरण, ब्रोमीनीकरण। दूसरी है नाइट्रस अम्ल के साथ नाइट्रीकरण। तीसरी है क्या? सल्फोनीकरण। क्लियर? हाँ या ना, जल्दी बताओ। चले आ जाओ जी आ जाओ। तो सबसे पहली अभिक्रिया ब्रोमीनीकरण। ब्रोमीनीकरण की अभिक्रिया जब भी आप कराएंगे बेटा हमेशा ब्रोमीन जल की उपस्थिति, यानी थ्री बी आर टू जलीय माध्यम में। जल में कोई डूबता है तो पूरी तरह से भीग जाता है, हाँ या ना? तो bromine one two two three two four six tribromo aniline. Clear? हाँ या ना, जल्दी बताओ। क्लियर है? नाइट्रीकरण आप सब जानते ही हैं। N H two react with concentrate H two S O four की उपस्थिति में किसके साथ? एच एन ओ थ्री के साथ। क्या बन जाता है बेटा? N H two N O two plus N H two N O two.
NH2 NO2, सबसे ज्यादा यही बनेगा, इक्यावन परसेंट, ये फोर्टी सेवन परसेंट और ये टू परसेंट बनता है। क्लियर है? ओके डन। तो जल्दी से अब बचा है अगला आपका लास्ट सल्फोनीकरण। ये सबसे इजी है। यदि बेंज एनिलीन की क्रिया किसके साथ कराई जा रही है बेटा? H two S O four के साथ कराई जा रही है, तो क्या बनता है? ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे सल्फोनिक अम्ल बनता है, एस ओ थ्री एच। ये सब रिएक्शन बार बार आ रही है, अब आपको आती है, है ना, क्योंकि ये सब हम पीछे भी करके आए हैं। क्लियर बेटा? बात समझ में आ गई तो फटाफट फटाफट बता दीजिए यस मैम, जल्दी से। ओके डन, सबका क्लियर। शुरू करते हैं। डाई एजोनियम लवण होता क्या है? डाई मतलब दो, एजो मतलब N2 समूह और लवण मतलब जहां पर धनायन और ऋणायन दोनों समूह प्रेजेंट होते हैं। जैसे मैं यूं कह दूं कि आर तो आपके पास है ही राजा, आर तो आपके पास है ही बेटा, और एजो मतलब दो नाइट्रोजन ग्रुप, उसके ऊपर प्लस और Cl माइनस, या यहाँ पर आप X माइनस भी लिख सकते हैं। प्लस माइनस आयन होते हैं और आयन जहां मौजूद होते हैं वहां पर वो लवण कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं बेटा? लवण कहलाते हैं। ये चीजें वो बेसिक है जो किताबों में भी नहीं होती, इसीलिए तो कहा गया है कि आपको विद्यालय और कोचिंग सेंटर्स क्यों क्यों प्रोवाइड किए गए हैं, ताकि जो चीजें आपकी किताबों में नहीं है वो हमारा अनुभव आपको बताता है। तो जल्दी से आओ। तो आयन जहाँ होते हैं वहाँ लवण कहलाते हैं और वो लवण ही इसका नाम क्या दे दिया, इस शब्द को हम एजो कहते हैं बेटे। क्या कहते हैं? एजो, है ना। तो ये क्या है? एल्किल डाई एजोनियम लवण, है ना। लवण क्यों कहा? क्योंकि प्लस माइनस है। नियम क्यों लगा? एजो नियम क्यों लगा? क्योंकि नाइट्रोजन पर प्लस चार्ज है तो नियम लग गया और एजो मतलब दो हो गया और ये है एल्किल डाई एजोनियम लवण। अच्छे से लिख देते हैं, मेरे बच्चों को अच्छे से समझ में आना चाहिए, हाँ या ना बेटे? क्लियर है बेटा सबको? तो डाइएजोनियम लवण का सामान्य सूत्र क्या होता है बेटे? सामान्य सूत्र होता है A R N two positive X negative, right. यहाँ ए आर की जगह आप क्या लिख सकते हैं? आर भी लिख सकते हैं, दोनों वैलिड है। चले, क्लियर है?
सबका? तो फटाफट आ जाओ और फटाफट थम्स अप भेज दो कि मैम हमारा बिल्कुल क्लियर हो गया है। चलूं आगे, तो अब चलते हैं अपन जब बात कर रहे हैं बेंजीन डाइएजोनियम की, तो आपको ये बात तो समझ में आ गई। अब इसकी जो संरचना होती है उस पर एक नजर डालते हैं। किस पर बेटा? संरचना पर। संरचना कैसी होती है, सभी बच्चे ध्यान देंगे, सभी बच्चे ध्यान देंगे कि इसकी संरचना कैसी होती है। बेटा संरचना की यदि मैं बात करूं तो बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग हो गया ये आपका, और इस बेंजीन रिंग के साथ में क्या हो गया राजा? नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन के साथ में क्या हो गया? ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे तो फिर प्लस चार्ज कैसे आया, तो ध्यान दो यहाँ पर एक दो तीन और ये चार, चार बंद किस नाइट्रोजन पर? यहाँ पर, तो यहाँ पॉजिटिव, और लवण है तो यहाँ पर क्या आ गया बेटे? नेगेटिव चार्ज आ गया। इस प्रकार ये क्या है, इसकी क्या है बेटा, इसकी इसकी संरचना प्रदर्शित की जाती है। सबको समझ में आया हाँ या ना? जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो कि सभी बच्चों को ये क्लियर हो गया है। बेंजीन डाइएजोनियम हैलाइड, इसका नाम क्या है? Benzene diazonium halide, benzene diazonium halide. Clear है बेटा, बात समझ में आ गई होगी। सभी को धैर्य से पढ़ो पर सही पढ़ो, है ना, तो अच्छे से क्लियर हो गया। अब अपन देखते हैं अगला इसका टॉपिक, संरचना सभी को क्लियर हो गई, सभी बच्चे बनाएंगे। अब चलते हैं अपन अगला अपना जो टॉपिक है वो है अपना क्या बेटे, वो है अपना नामकरण। अब अपन क्या पढ़ेंगे बेटा, नामकरण। नामकरण यानी बेंजीन डाइएजोनियम जो है उनके नामकरण कैसे होते हैं। सभी बच्चे बोर्ड की तरफ आराम से धैर्य से देखेंगे ताकि मैं अच्छे से समझा सकूं और आपको बात अच्छे से समझ में आ सके। क्लियर? मैं कुछ फॉर्मूलाज लिख रही हूं बेटा, आपको सामने दिखाई देना चाहिए। एन टू और उसके बाद में बेटा H S O four minus. Clear है? और इसी के साथ ही अपन इसको ऐसे भी लिख सकते हैं क्या, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, और यहाँ पर बेटा क्या, N two plus C L minus और यहाँ लिख दिया सी एच थ्री। हाँ या ना? ये तीन फॉर्मूलाज हैं, ऐसे बहुत सारे हैं, मैं ये नहीं कह रही हूँ, लेकिन बेसिकली जो ट्वेल्थ के अकॉर्डिंग आपको ध्यान में रखने हैं वो केवल ये तीन ही हैं। अगर आप इनको अच्छे से देख लेते हैं, अगर आपको ये बात समझ में आ जाती है, आपको नामकरण आ जाते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर कहीं से भी कोई भी प्रश्न आ जाए। तो अपने पास इसका नाम क्या होगा बेटा? ये है बेंजीन, ये है डाइएजोनियम हाइड्रोजन क्या बेटा सल्फेट, है ना। अब यहाँ पर क्या है, मेथिल क्या पैरामेथिल बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड। हाँ या ना, जल्दी बताओ। और इसका नाम क्या है? Benzene diazonium chloride, benzene diazonium chloride. Clear राजा? बिल्कुल। इसका नाम क्या होगा? बेंजीन डाइएजोनियम, डाइएजोनियम क्या बेटा? हाइड्रोजन सल्फेट। हाँ या ना, समझ में आ गई? यहाँ पर पैरामेथिल बेंजीन डाइएजोनियम क्या क्लोराइड। सबका क्लियर? ओके डन। फटाफट इसको देखेंगे, अच्छे से नोट करेंगे ताकि बात समझ में आ जाए। चलिए जी अब चलते हैं आगे। ये तो हुआ नामकरण। अब आ जाते हैं अपन नामकरण के बाद एक छोटा सा टॉपिक है जिसमें ये बताया गया है कि बेंजीन डाइएजोनियम जो है वो अगर एल्किल समूह के साथ जुड़ा हो, यानी कि एजोनियम हैलाइड जो है यदि वो एल्किल ग्रुप के साथ जुड़ा हुआ हो तो क्या होगा, और वहीं साथ में यदि वो किसके साथ जुड़ा हो, वहीं यदि वो किसके साथ जुड़ा हो, एरोमेटिक रिंग के साथ जुड़ा हुआ हो, तो उसकी स्टेबिलिटी क्या होगी। तो यहाँ पर स्टेबिलिटी के ऊपर थोड़ा सा क्या किया गया है, थोड़ा सा ध्यान देना है आपको स्टेबिलिटी, ठीक है। स्टेबिलिटी यानी कि आप चलो हिंदी में ही लिख दो भाई मेरे बच्चों को, क्लियर? स्थायित्व। अब ठीक है, अगर आप स्थायित्व की बात करें, स्थायित्व की बात करें, क्लियर है? तो चलिए अब स्थायित्व की बात करते हैं तो यहाँ पर आ जाता है क्या बेटा, यहाँ पर आ जाते हैं दो पार्ट। सबसे पहले बताया गया है यदि R N two positive plus क्या हो यहाँ पर सी एल नेगेटिव। क्लियर? हाँ या ना? सही है। अच्छा इसको यूं लिख दो भाई, स्थायित्व, स्थायित्व, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर आ गया R N two C L minus और यहाँ पर आ गया क्या बेटा, क्लियर? हाँ या ना? सभी बच्चे फटाफट जल्दी से जल्दी क्लियर। तो अब ये कहा गया कि जब आप इसको तोड़ते हैं, जब इसका विघटन होता है, क्या होता है, विघटन होता है, तो ये बनता है आर पॉजिटिव और यहाँ पर बन जाती है एन टू और यहाँ बन जाता है सी एल माइनस। ये क्या बन गया बेटा, कार्बोकेटायन। कार्बोकेटायन बन गया, जो कि क्या है, अस्थायी है। क्यों है अस्थायी? Because of अनुनाद क्या है, अनुनाद अनुपस्थित है। क्लियर? यस और नो, जल्दी से बताओ, अनुनाद अनुपस्थिति के कारण। और वहीं पर यदि इसकी बात करूं तो यदि इसका विघटन होता है तो क्या हो जाता है, इसका विघटन होता है तो ये कुछ यूं हो जाता है, एन टू पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव। हाँ या ना? और अब ये क्या प्रदर्शित करेगा, अब ये प्रदर्शित करेगा रेजोनेंस। वो कैसे, सभी बच्चे ध्यान देंगे। अनुनाद देखो, सभी बच्चे ध्यान से अनुनाद देखेंगे। सबसे पहले अपने पास क्या है, बेंजीन रिंग है, और बेंजीन रिंग में अपने पास क्या है, नाइट्रोजन, और यहाँ है ट्रिपल बॉन्ड, और ये हो गया नाइट्रोजन। यहाँ लोन पेयर है, कोई दिक्कत ही नहीं है किसी को। तो यहाँ से बंद यहाँ इलेक्ट्रॉन जाएंगे और यहाँ वाले जो इलेक्ट्रॉन है राजा वो यहाँ से यहाँ आ जाएंगे। यस और नो जल्दी से बता दो। तो यहाँ पर अगर आप बात करें, अगर आप इसकी बात करें तो यहाँ क्या बनेगा बेटे, यहाँ पर वही आपके पास बेंजीन रिंग, यहाँ डबल बॉन्ड, और चलो थोड़ा नीचे बना दो भाई, ये आपकी बेंजीन रिंग और यहाँ आ गया डबल बॉन्ड, यहाँ नाइट्रोजन, यहाँ डबल बॉन्ड, ये लोन पेयर, ये लोन पेयर, यहाँ आ गया माइनस, हाँ या ना जल्दी बताओ, और यहाँ आ गया प्लस, और यहाँ पर भी क्या आ गया पॉजिटिव चार्ज। यहाँ तक कितने बच्चों को क्लियर है जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे, सबका क्लियर है तो आ जाओ जरा ध्यान से। अब यहाँ पॉजिटिव है तो पॉजिटिव की वजह से तो इलेक्ट्रॉन ये बंद घूमेगा, अगर वहीं पर माइनस चार्ज होता रिंग पर तो क्या होता बेटा, तो क्या होता बेटा, तो ये यहाँ यूं घूमता और ये यहाँ पर टूटता, लेकिन यहाँ तो क्या है ये पॉजिटिव चार्ज है तो ये बंद के इलेक्ट्रॉन को लेगा, लेगा तो क्या बनेगा बेटा, ये बनेगा आपका यहाँ पर बंद, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पर बंद पहले से है, ये रहा डबल बॉन्ड, ये रहा दो लोन पेयर, ये माइनस और ये प्लस। यहाँ तक सभी का क्लियर। नाउ आगे बढ़ते हैं तो ये यहाँ पर, तो ये पॉजिटिव चार्ज कहाँ आ गया राजा, ये यहाँ, ये यहाँ, ये पॉजिटिव चार्ज और यहाँ double bond N, double bond N, ये दो लोन पेयर, यहाँ माइनस और यहाँ प्लस। वहीं पर यहाँ पर फिर से यदि आप कर दें तो ये बंद वापस अपने स्थान पर, ये वापस अपने स्थान पर आ जाएगा और क्या बन जाएगी अनुनादी संरचना। यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ सभी बच्चे कि हाँ या ना, आपको ये बात क्लियर है या नहीं, सभी को बात समझ आई है या नहीं आ गई। मुझे पूरा उम्मीद है, विश्वास है कि मेरे बच्चे बड़े ध्यान से पढ़ रहे हैं। और किसी बच्चे को ऐसा लगता है कि मेरे रेजोनेंस नहीं आता है तो यू डोंट वरी, आप अपने ही इसी चैनल पर भूमिका चौहान इंग्लिश पर जाकर जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जो मैंने वीडियो बनाया हुआ है उसको आप जाकर देखेंगे तो वहां आपको रेजोनेंस बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ओके जी, चले आ जाओ जी, आ जाओ। अब चलते स्थायित्व की बात हो चुकी है तो अब चलते हैं आगे। अब हो गया अपना क्या बेटा, अब अपने पास आते हैं अपन अगली अपने काम पर। अपना अगला जो पॉइंट है वो है बेटा क्या, भौतिक गुणधर्म। क्या बेटे भौतिक, अच्छा अच्छा निर्माण की विधि तो पढ़ी नहीं, पहले निर्माण की विधि पढ़े तब भौतिक गुणधर्म आएंगे ना। चलो भाई, तो डाइएजोनियम जो लवण है, डाइएजोनियम जो लवण है उसके क्या बेटा विरचन की विधियां।
विरचन की विधियां क्लियर? हाँ या ना? तो विरचन की विधियों में ज्यादा कुछ नहीं है, ये आप बहुत अच्छे से बहुत बार मैंने पढ़ा दिए कि डाइएजोनियम क्लोराइड या हेलाइड का निर्माण कैसे होता है। सो वेरी वेरी सिंपल। कैसे? सभी बच्चे ध्यान देंगे। सबसे पहले अपन क्या करते हैं, sodium nitrate NaNO2 reaction with HCl, right. Molecule को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए, राइट। अब अपने पास क्या है राजा, HCl, यहाँ से बंद टूटा इन दोनों के बीच का, तो ये क्या बन गया बेटा, HNO2। यस और नो? हाइड्रोजन नाइट्रेट या नाइट्रस अम्ल, नाइट्रस अम्ल। क्लियर है? Okay done. वहीं पर यदि मैं बात करूं तो साथ में क्या बन गया, NaCl, करेक्ट। अब इसकी प्राथमिक एमिन के साथ वन डिग्री एमिन या अपन अपनी प्रचलित भाषा में बात करें तो एनिलीन के साथ यदि आप किसकी रिएक्शन कर जाते हैं, एनिलीन, एनिलीन के साथ यदि आप रिएक्शन करवाते हैं किसकी बेटा, HNO2 की। तो HNO2 की रिएक्शन आप कैसे कराएंगे, सभी बच्चों को पता होगी, अगर नहीं पता है तो यहाँ मैं बना के बता रही हूँ, सभी बच्चे ध्यान देंगे। ये रही आपकी बेंजीन रिंग और ये रहा नाइट्रोजन, ये रहा हाइड्रोजन, और आपके पास क्या है बेटा, आपके पास है HNO2। हाँ या ना, जल्दी बताओ। तो HNO2 की मतलब क्या, H आपके पास ये OH और आपके पास क्या है भाई, HNO2 है ना, तो डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। ये कितने बच्चों का क्लियर है? तो यहाँ पर अपने पास क्या किया, एक तो HNO2 आ गया और साथ में आपके पास क्या है, NaCl। हाँ या ना, जल्दी बताओ। तो यहाँ पर क्या क्या बन रहा है, सामने बोर्ड पर देख लो जल्दी से, सभी बच्चे, सभी बच्चे देखेंगे। यहाँ पर मैं बता देती हूँ N double bond O O H और यहाँ मैं बना देती हूँ NaCl। हाँ या ना? देखो बेटा, सभी को बोर्ड पर ये बात समझ में आ रही है? H2O रिमूव हो रहा है, NaOH रिमूव हो रहा है, क्या क्या बच रहा है, दो नाइट्रोजन और Cl। क्या बन गया बेटा, क्या बन गया राजा, जल्दी बताओ। एन सी एल कितनों का क्लियर है जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो, यस और नो, अच्छा लगा या नहीं, जल्दी जल्दी जल्दी। N two positive C L negative. सभी बच्चों का क्लियर है हाँ या ना? इट्स अ फॉर्मेशन ऑफ क्या, देखो मैंने खोल कर भी तुम्हें दिखा दिया है, सभी बच्चों को समझ में आ गया? जल्दी बताओ जल्दी। Okay done, thank you so much, thank you Raja. Clear है सभी बच्चों को? तो आ जाओ जल्दी से, अब चलते हैं हम आगे। ये क्या है आपका? बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड। ओके समझ आ गया, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब हो गई ये विरचन की विधियां, अब पढ़ेंगे हम इसके भौतिक गुणधर्म। चले, ओके ओके ओके, चलो जी, अब चलो आगे अपन चलते हैं भौतिक गुणधर्मों पर। भौतिक गुणधर्म क्लियर। अब भौतिक गुणधर्म क्या होते हैं आप सब तो जानते ही हैं कि जो चीजें बाहर से नजर आती हैं जिनमें इंटरनली या केमिकली या बॉन्डिंग फॉर्म में कोई चेंज नहीं आता है, टूटते हैं फिर जुड़ जाते हैं, नो चेंज, राइट। दूध का दही तो नहीं है, दूध का दही और दही का दूध तो नहीं है, तो ये सब परिवर्तन तो नहीं हो रहा है, तो वो रासायनिक परिवर्तन होते हैं। हम पढ़ रहे हैं भौतिक, तो भौतिक में सबसे पहले क्या चलेंगे भाई, क्या पढ़ेंगे भाई? सबसे पहला पॉइंट पढ़ेंगे कि ये क्या होते हैं, ये रंगहीन क्या होते हैं, ये रंगहीन क्रिस्टल होता है, क्रिस्टल होता है। चले, वेरी गुड। सेकंड क्या होता है, ये जल में विलय होते हैं। सॉरी, जल में विलय तथा क्या ठंडे जल में, जल में क्या होते हैं, स्थायी होते हैं। यानी अगर ठंडे जल के साथ आपने इसकी रिएक्शन करा दी तो वहां पर स्टेबल फॉर्म में बन जाएगा, यानी वापस किसी और में कन्वर्ट नहीं होगा। और थर्ड क्या है बेटा, ठोस अवस्था में, ठोस अवस्था में आसानी से क्या हो जाते हैं, आसानी से क्या हो जाते हैं, विघटित हो जाते हैं। हो क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट फटाफट बता दीजिए यस मैम। सभी को क्लियर है, सभी को क्लियर है कि ये रंगहीन होते हैं यानी कलरलेस होते हैं। ये व्हाइट क्रिस्टल नजर आते हैं एकदम शाइनिंग वाले, बहुत ही सुंदर। आप लैब में देखेंगे, लैब में पड़े होते हैं। ट्वेल्थ क्लास में तो हर कोई प्रैक्टिकल करने लैब में जाता है और जाना भी थोड़ा जिद कर लेना कि नहीं मैम हमें जाना ही है, तो वो लेकर जाएंगे। जल में विलय है, अगर आप पानी में इनको डिसॉल्व करोगे तो वो घुल जाते हैं बेटा। और उसके बाद आप देखेंगे कि इन्हें अगर ठोस अवस्था में आपने देखा है तो ये ठोस अवस्था में आसानी से टूट जाते हैं, यानी कि अगर आप उसे हाथ से भी यूं करेंगे तो क्रश हो जाते हैं। चलें आ जाइए जी, ये हुए आपके भौतिक गुणधर्म। अच्छा लग रहा है तो फटाफट थम्स अप भेजो और क्लास को लाइक तो जरूर करना ही है। और मैं एक बात कहना चाहती हूँ बेटा, जितने ज्यादा लोग आप लोग क्लास को देखेंगे, जितने ज्यादा शेयर करेंगे, उतना वहां तक सभी बच्चों तक ये चीजें पहुंचेगी, क्योंकि हम लोग थ्योरी में सबको ही पढ़ता है, हर कोई किताब का पढ़ता है, हर कोई किताब से पढ़ाता भी है, लेकिन Doubtnut पर जो हम लोग शॉर्ट फॉर्म में लेकिन पूरा चैप्टर का सार जो आपको विद इन एक घंटा दो घंटे में बताते हैं, वो आपको किसी भी यूट्यूब चैनल पे नहीं मिलेगा। तो प्लीज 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 शेयर जरूर कर देना। ओके, चलो आ जाओ, आगे चलते हैं। अब बढ़ते हैं हम अगला अपना जो कार्य है वो है रासायनिक गुणधर्म। आप तो जानते ही हैं कि मैं रासायनिक गुणधर्म को बिना चार्ट के तो नहीं समझा पाऊंगी, है ना। तो आप सब भी अपने पेज को हॉरिजॉन्टल रखो और चार्ट बनाना शुरू करो। टोटल जो आपकी विधियां हैं इसके अंदर वो सभी बच्चे ध्यान से चार्ट बनाएंगे। आपने अगर बुक में भी यदि पढ़ा है तो आपको पता होगा कि ये दो प्रकार की होती हैं। एक तो होती है नाइट्रोजन प्रतिस्थापन अभिक्रिया, यानी कि अगर अब मैं बात करूं तो नाइट्रोजन प्रतिस्थापन अभिक्रिया, नाइट्रोजन प्रतिस्थापन अभिक्रिया, और वहीं पर दूसरा आता है राजा क्या, सेकंड जो आती है वो आती है आपकी अभिक्रिया जिसमें डाई एजो समूह जो है वो क्या रहता है, सुरक्षित रहता है, यानी अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया जिसमें डाई एजो समूह सुरक्षित रहता है। क्लियर? बात समझ में आई? अब ये वापस आपको कितने प्रकार से विभक्त करनी है? ये आपको छह प्रकार से, one two three four five six. हाँ या ना? जल्दी बताओ। One two three four five और सिक्स। सभी बच्चे बनाएंगे, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चले तो सबसे पहली अभिक्रिया जो होगी वो है हैलाइड या साइनाइड द्वारा प्रतिस्थापन। हैलाइड तथा साइनाइड किसके द्वारा? द्वारा प्रतिस्थापन। क्लियर? चले वहीं पर दूसरी अभिक्रिया क्या है बेटा? आयोडाइड द्वारा प्रतिस्थापन। आयोडाइड द्वारा प्रतिस्थापन। क्लियर? अगला है थर्ड जो है आपकी फ्लोराइड द्वारा द्वारा प्रतिस्थापन। और आती है फोर्थ अभिक्रिया हाइड्रोजन द्वारा प्रतिस्थापन। ये बहुत ऐसा आपकी बुक में भी कहीं नहीं है, तो प्लीज प्लीज अच्छे से बना लेना। फिर आता है OH समूह द्वारा प्रतिस्थापन। क्लियर? उसके बाद लास्ट आता है बेटा क्या? NO2 समूह द्वारा प्रतिस्थापन। क्लियर है? छह की छह रिएक्शन। और लास्ट आती है आपकी कौन सी अभिक्रिया? ये आती है दूसरी अभिक्रिया, जिसका इसमें एक ही अभिक्रिया है, युग्मन अभिक्रिया। बताओ कितने बच्चों को ये चार्ट क्लियर है? सभी बच्चे जल्दी से बताएंगे। सबको बात समझ में आ रही है, लिखा हुआ अच्छे से समझ में आ रहा है तो जल्दी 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 फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। ये बात क्या है? हेलाइड द्वारा, साइनाइड द्वारा प्रतिस्थापन क्या होता है, NO2 समूह द्वारा, हाइड्रोजन समूह द्वारा, आयोडाइडो द्वारा, फ्लोराइडो द्वारा या OH समूह द्वारा प्रतिस्थापन कैसे होता है, किसका? डाइएजोनियम यानी कि नाइट्रोजन समूह का। और वहीं पर यदि नाइट्रोजन समूह प्रतिस्थापित नहीं हो रहा है तो वो कौन सी अभिक्रिया होंगी? तो वो युग्मन अभिक्रिया होगी। ये होती क्या है, इनके अंदर कैसी रिएक्शंस होगी, वो हम डिटेल में पढ़ेंगे। इससे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लो अच्छे से ताकि आप भी ऐसा ही बना सकें। चले, ओके डन, थैंक यू। चलो जी आ जाओ मेरा बच्चा, आओ जी। पहली अभिक्रिया आपके पास किसमें है? पहली अभिक्रिया आप लिख रहे हैं, फर्स्ट है क्या? नाइट्रोजन समूह के प्रतिस्थापन द्वारा। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन प्रतिस्थापन अभिक्रिया। क्लियर? हाँ या ना, जल्दी से बताओ। बिल्कुल, तो इसके अंदर पहली अभिक्रिया कौन सी है गोपाला? पहली अभिक्रिया है आपकी, पहली अभिक्रिया है हेलाइड तथा किसके साथ? हेलाइड तथा साइनाइड द्वारा। हेलाइड तथा साइनाइड प्रतिस्थापन। क्लियर? चलें, ओके डन। आ जाओ जी। पह, सबसे पहले हेलाइड और साइनाइड के द्वारा प्रतिस्थापन कैसे होता है? तो इन्होंने बताया कि यह अभिक्रिया जो है वो दो प्रकार की होती है। सभी बच्चे ध्यान देंगे, सभी बच्चे, it's a very very important reaction. दो प्रकार की है, कौन कौन सी, जरा ध्यान दें और जरा गौर से ध्यान दें। दो प्रकार की अभिक्रिया होंगी, एक तो होंगी सैंडमेयर सैंडमेयर अभिक्रिया, और दूसरी होगी बेटा क्या, दूसरी होगी गाटरमान अभिक्रिया, गाटरमान अभिक्रिया। चले, सैंडमेयर और गाटरमान में क्या फर्क? सैंडमेयर अभिक्रिया और गाटरमान अभिक्रिया दोनों में ही आप हेलाइड के द्वारा या साइनाइड के द्वारा प्रतिस्थापन करेंगे, लेकिन इसमें आपको कॉमनली क्या चीज ध्यान में रखनी है, सभी बच्चे ध्यान देंगे। आपको मैं यहाँ पर ट्रिक से बता रही हूँ, सभी बच्चे ध्यान दे देना। यहाँ पर आपके पास है A R N two positive और सी एल नेगेटिव, ठीक है, और ये तीन प्रकार के जो अभिकारक हैं उनकी उपस्थिति में अभिक्रिया होगी और वो उपस्थिति ही ज्यादा मैटर करती है, वही आपको क्लियर होनी चाहिए। अगर वो क्लियर है इसका मतलब आपको सब कुछ क्लियर है। सबसे पहले C U two C L two H C L, C U two, फिर क्या है बेटा B R two H B R और सी यू सी एन, ठीक है, क्या है भाई C U C N H C N, clear. अब यहां से प्रोडक्ट क्या बनेगा, सिंपली, सिंपली ध्यान रखना, सी एल है तो क्या बनेगा बेटा, आपके पास बनेगा ए आर, क्या बेटा A R C L chlorobenzene, A R B R bromobenzene, A R C N cyanobenzene, clear. और साथ में क्या रिमूव हो जाते हैं, एन टू रिमूव तो सब जगह होगा, हाँ या ना जल्दी बताओ, यस और नो जल्दी बताओ। ओके डन, क्लियर। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है, अगर ये उपस्थित है तो वो हमेशा सैंडमेयर अभिक्रिया है। वहीं पर यदि मैं दूसरी तरफ चलूं, यदि मैं दूसरी तरफ चलूं तो वहां पर क्या होगा, वहां पर भी आपको A R N two positive और सी एल नेगेटिव होगा। तो यहाँ पर आपको दो चीजें लिखनी है, जहां पर आपको क्या ध्यान देना है, आपको ध्यान देना है सी यू यानी कि कॉपर ताम्र चूर्ण के साथ, सी यू केवल एच सी एल और C U slash H B R, clear. वहां पर ये तो था क्या बेटा, ताम्र चूर्ण की उपस्थिति में, और यहाँ पर क्यूप्रस क्लोराइड की उपस्थिति में, क्यूप्रस क्लोराइड की उपस्थिति में हो रहा है तो सैंडमेयर, और वहीं पर ताम्र चूर्ण की उपस्थिति में रिएक्शन हो रही है तो वो क्या है आपकी कौन सी अभिक्रिया है बेटा, वो है आपकी कौन सी अभिक्रिया, वो है आपकी गाटरमान अभिक्रिया। तो यहाँ भी प्रोडक्ट क्या बनेगा, ए आर सी एल, और यहाँ प्रोडक्ट बनेगा ए आर बी।
करेक्ट? हाँ या ना? ब्रोमोबेंजीन और क्लोरोबेंजीन, वहीं पर साथ में क्या निकल जाएगा आपके पास, साथ में बन जाएगा आपका बेटा क्या, C U C L, C U C L, C U B R. हाँ या ना? जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। और आप इसको एक्स मान के भी कर सकते हैं। ओके, सबको क्लियर? ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बात सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। ताम्र चूर्ण की उपस्थिति में तो गाटरमान अभिक्रिया, और वहीं पर क्यूप्रस क्लोराइड की उपस्थिति में सैंडमेयर अभिक्रिया, और यह अभिक्रिया जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी इसकी उपलब्धियां ज्यादा। It's a very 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 important. Clear? आपको किसी भी बुक में इस तरह से नहीं पढ़ाया गया है, तो ये मौका आपके हाथ से जाना नहीं चाहिए, तो अच्छे से लिख लेना। चलो बात समझ में आ गई तो फटाफट बता दीजिए यस मैम। ओके चलिए, सेकंड जो अभिक्रिया होगी राजा, सेकंड जो आपकी अभिक्रिया है वो क्या है, दूसरी है आयोडाइड आयनों द्वारा प्रतिस्थापन। आयोडाइड आयनों द्वारा प्रतिस्थापन। क्लियर? चले, ओके डन। तो आयोडाइड आयनों द्वारा प्रतिस्थापन कैसे होगा भाई? आयोडाइड से आप क्या समझते हैं? जनरली ऐसा बात किया जाता है कि आयोडाइड जो है डायरेक्टली बेंजीन से नहीं जुड़ पाती है, डायरेक्टली बेंजीन से अभिक्रिया नहीं करती, सीधे अभिक्रिया सीधे नहीं करती। लेकिन अगर पोटेशियम आयोडाइड हो तो क्या हो सकता है, अगर आपके पास क्या हो भाई, आप यदि बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड के विलयन में क्या डाल दें, पोटेशियम आयोडाइड यदि डाल दें तो आपके पास क्या हो जाएगा, ये यहाँ से टूट जाएगा और क्या बन जाती है आपके पास, I plus N two plus K C L. Clear? Yes और नो जल्दी से बताओ, बात समझ में आई या नहीं? मस्त लग रहा है ना, अच्छा लग रहा है ना, खुश हो जाओ फिर, जल्दी से खुश हो जाओ। क्या बात है, ये मेरे सभी बच्चे हैं। क्लियर? हाँ या ना, जल्दी से बताओ, खुश हो गए? वेरी गुड, ओके डन। चलिए जी आगे चलते हैं, अगली अभिक्रिया लेते हैं अपन। तीसरी अपनी अभिक्रिया होगी कौन सी बेटा? तीसरी अभिक्रिया होगी अपनी थर्ड रिएक्शन होगी हाइड फ्लोराइडो द्वारा प्रतिस्थापन, फ्लोराइड आयन द्वारा आयन द्वारा प्रतिस्थापन। हाँ या ना, जल्दी बताओ। अब फ्लोराइड तो आप जानते हैं बहुत ही टेढ़ा आदमी है, वो किसी के साथ रिएक्शन करता ही नहीं है, वो तो बहुत ही घमंड में रहता है, उसकी अपनी बहुत इमेज है, वो किसी के साथ रिएक्शन ऐसे नहीं करता है। तो अपने पास पहले भी एक रिएक्शन आई है फ्लोराइड निर्माण की, कहाँ? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ, लास्ट में मैं बताऊंगी ये बनने के बाद। तो चले, तो आ गई बात समझ में, आ जाओ जल्दी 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 जल्दी। तो अपन इसकी रिएक्शन कैसे करेंगे बेटे? अपन इसकी रिएक्शन करेंगे, अपने पास वही क्या है भाई, फ्लोराइड की रिएक्शन करने के लिए अपन क्या करेंगे, benzene diazonium chloride reaction with H B F four. इसका नाम क्या है, सही बच्चे बताएंगे, फ्लोरोबोरिक एसिड, फ्लोरोबोरिक, फ्लोरोबोरिक अम्ल। क्लियर, ओके डन। अब इसकी रिएक्शन होगी तो यहाँ से ये टूटेगा, ये प्लस ये माइनस, यहाँ से ये टूटेगा तो क्या बनेगा बेटा, ये बनेगा आपका पहले तो क्या, ये होगी रिएक्शन इसमें N2 positive BF4 negative और साथ में क्या बनेगा HCl। और फिर से यदि इसको गर्म किया जाता है, इसको हीट किया जाता है तो क्या बन जाती है, तो क्या बन जाती है फ्लोरोबेंजीन। BF क्या बेटा जल्दी बताओ, BF3 plus क्या बन जाती है N2 gas. ये क्या है, ये ऐसी विधि है जो बहुत शुद्ध अवस्था में फ्लोरोबेंजीन देती है, राइट। और ऐसी अभिक्रिया हमने कहाँ पढ़ी है, टेंथ चैप्टर में, या आपके न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका जो सिक्स चैप्टर है हेलो एल्केन्स हेलो एरिन्स, एक नेम रिएक्शन है, कौन सी, फिंकेलस्टाइन नहीं, स्वार्टज अभिक्रिया। चले तो जल्दी से फटाफट फटाफट जल्दी से नोट करो, ये आपको समझ में आई है या नहीं। देखो बेटा, पढ़ते वक्त यदि आपको भी ऐसे याद आ जाए कि कौन सी अभिक्रिया हमने कहाँ पर पीछे पड़ी है, इसका मतलब आपका जो माइंड है वो पीछे की रिएक्शन को भी याद कर रहा है, रिवाइज कर रहा है। It's a very good thing, okay. इस तरह से आप भी वापस इस चीज को याद कर सकते हैं। एक समझ में आ गई बात। तो अगली रिएक्शन है आपकी फोर्थ रिएक्शन क्या है बेटा, फोर्थ रिएक्शन है हाइड्रोजन द्वारा प्रतिस्थापन।
प्रतिस्थापन। चलें, हाइड्रोजन द्वारा प्रतिस्थापन का मतलब क्या है? हाइड्रोजन द्वारा प्रतिस्थापन का मतलब है कि आप किसी ऐसे एसिड के साथ रिएक्शन करवा रही हैं जो पहले से ही क्या हो, प्रबल हो, तो दुर्बल किसके साथ लवण को प्रतिस्थापित कर सके। चलें तो आइए, तो benzene diazonium chloride react with किसके बेटे? Cl negative react with H3PO2। इसका नाम क्या है? सही बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी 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 बताएंगे। हाइपो हाइपो फॉस्फोरस अम्ल, फॉस्फोरस अम्ल। चलें रिएक्ट करेंगे तो क्या बनेगा? सबसे पहले कुछ नहीं, ये रिएक्शन H2 की उपस्थिति में भी होती है और आपके पास क्या बन जाता है बेटा? आपके पास बन जाता है क्या? हाइपोफॉस्फोरस अम्ल। यहाँ पर आ जाता है क्या? बेंजीन, ये यहाँ से टूटा, क्लियर, और बन जाता है N2 प्लस बन जाता है H3PO3 हाइपोफॉस्फोरिक अम्ल प्लस क्या बन जाता है? जल्दी से बता दो, HCl। क्लियर? ये है फास्फोरस, ये है फॉस्फोरिक, क्योंकि एक संयोजकता बढ़ गई है। चलें जल्दी से आ जाओ फटाफट, जल्दी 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 चलें, आ जाओ जी आ जाओ। अब चलते हैं आगे। अगली अभिक्रिया आपकी जो है वो फिफ्थ जो रिएक्शन है उसका नाम क्या है भाई बच्चा पार्टी? जल्दी से बता दो। पांचवी रिएक्शन है OH समूह द्वारा द्वारा प्रतिस्थापन। OH समूह द्वारा प्रतिस्थापन। ये प्रतिस्थापन कैसे होगा भाई? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, फटाफट फटाफट सभी बच्चे बताएंगे फटाफट। OH समूह का प्रतिस्थापन कैसे होगा? हाइड्रोक्सिल समूह का प्रतिस्थापन अपन लिखते हैं, ये देखो ये देखो ये देखो, N2 Cl negative react with HCl और दो सौ तिरासी केल्विन ताप पर। इतना आसान नहीं है, यहाँ से टूटेगा, राइट, यहाँ से टूटेगा और किसकी? क्षारीय माध्यम की उपस्थिति में। तो चलें क्या बनेगा आपके पास बेटा? क्षारीय माध्यम की उपस्थिति की वजह से यहाँ आ गया OH प्लस क्या आ गया N2 प्लस क्या आ गया, प्लस क्या आ गया, जल्दी बताओ जल्दी बताओ फटाफट। क्या बन गया आपके पास? Cl नेगेटिव. हाँ या ना? जल्दी से जल्दी से जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे। अच्छा ये कह रहे हैं HCl बना दो भाई, ठीक है, ये OH समूह की उपस्थिति में। चले, ओके डन, सबको क्लियर है तो जल्दी से यस मैम जरूर लिख दो प्लीज। चलो भाई, अगली लास्ट रिएक्शन है सिक्स अपने पास, कौन सी कौन सी कौन सी छठी अभिक्रिया, ये नहीं सिक्स, सिक्स अभिक्रिया कौन सी है? NO2 समूह द्वारा प्रतिस्थापन। चले चले आ जाओ। तो सबसे पहले अपन क्या नोट करेंगे, वही बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, ये रही benzene diazonium chloride react with किसके साथ, रिएक्ट विथ HBF4 के साथ। क्लियर? तो क्या बन जाएगा, आप सबको पता है ये तो, हाँ या ना? एन टू वैसा का वैसा बी एफ फोर और यहाँ पर एन ए एन ओ टू, तो क्या बन जाएगा बेटा, तो अपने पास बन जाएगा नाइट्रोबेंजीन। हाँ या ना? यहाँ से निकला प्लस क्या एन टू। यस और नो, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो। अच्छा, N A B F four sodium borofluoride, हाँ या ना? सोडियम टेट्राबोरो फ्लोरोबोरेट, सोडियम टेट्रा फ्लोरोबोरेट। चले राजा, यस और नो? ये हो गई रिएक्शन कंप्लीट। अब लास्ट बची है वह अभिक्रिया जिसमें डाई एजो समूह क्या होता है, सेफ रहता है। तो आपकी अगली रिएक्शन है जिसमें अपने को रखना है एजो समूह सुरक्षित। तो उसके लिए अपने को क्या करना है, केवल एक ही रिएक्शन देखनी है, लेकिन वो टू टाइप्स में देखनी है। युग्मन अभिक्रिया, कौन सी अभिक्रिया राजा? युग्मन, राइट, युग्मन अभिक्रिया। तो पहली, जल्दी देखो, पहली अभिक्रिया क्या है, सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे बोर्ड पर। N triple bond N positive Cl negative, clear. इसकी रिएक्शन आप किसके साथ करा रहे हैं, फिनॉल के साथ। H, ये निकल गया एच सी एल, यहाँ ओ एच। प्रोडक्ट के क्या बना, हड्डी जहाँ से टूटती है वहीं से जुड़ती है।
क्या बना product? N double bond N O H. क्या नाम हुआ इसका? नाम बताओ। Para hydroxy, para hydroxy azobenzene, right, azobenzene. ये कैसा कलर का होता है? नारंगी रंजक। क्लियर? Okay done. सेकंड आओ, वही बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, सॉरी यहाँ नहीं, यहाँ Cl नेगेटिव, किसके साथ? एनिलीन के साथ। क्या आया? H N H two, H C L remove, product N, क्या बन गया? क्या बनाम हुआ इसका? Para amino azobenzene. यस और नो जल्दी बताओ। क्लियर हो गया? और ये कैसे कलर का होता है पता है? मैं लिख देती हूँ, पीला रंजक। ठीक, हाँ या ना जल्दी बताओ। क्लियर हो गया? ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, it's a very very important, सभी बच्चे उतारेंगे। चलें अब इसका यूज क्या होता है तो सुन लीजिए। इसका यूज दूसरे जो कंपाउंड्स होते हैं उन्हें रंग, रंग प्रदान करने का कार्य करते हैं। कौन? बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड। इसलिए इसका औद्योगिक रूप से काफी महत्व होता है। क्लियर है? यहाँ तक सभी को सब बातें समझ में आ गई, सारा टॉपिक क्लियर हो गया। तो जल्दी से थम्स अप भेज देंगे और कमेंट सेक्शन में जरूर लिख कर जाएंगे कि आपको आज की क्लास कैसी लगी, राइट। तब तक आज अपना एमिन वाला चैप्टर भी कंप्लीट हो चुका है। जब मैं नए क्लास में नया चैप्टर लेके आऊंगी तब तक आपको अच्छे से पढ़ना है और पढ़ाई के साथ साथ अच्छे से नोट्स भी बनाने हैं। ओके, तो चलो जी बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले क्लास में नए टॉपिक के साथ, नए चैप्टर के साथ। तब तक bye bye, take care, thank you.